तो रिकॉर्डिंग मैंने स्टार्ट कर दिया, आई होप आप देख पा रहे हो। तो जर्नल एंट्री में जो इलस्ट्रेशन सेवन में हम लोग मेनली बात कर रहे थे, चलो इलस्ट्रेशन सेवन में ही हम लोग फोकस करते हैं और फटाफट इसको कर लेते हैं। आज मैं ज़्यादा फॉर्मेट नहीं बोलूँगा, डायरेक्ट मैं सम्स करूँगा, कर लोगे ना आप लोग? फॉर्मेट तो आप लोगों को पता चल गया है, ठीक है। मैं बेसिकली जस्ट एंट्री में ध्यान दूंगा, ठीक है। एनी प्रॉब्लम सर अगर मैं फॉर्मेट ना करूँ तो? नो प्रॉब्लम ना? ओके सर, नो प्रॉब्लम। अच्छा देखो, illustration seven basically recording of cash sales, credit sales and sales return transactions के लिए था, है ना?
हाँ सर।
ओके, तो इलस्ट्रेशन सेवन में जो भी था एज पर आवर रूल्स, तो एकदम पहला तारीख फटाफट मैं एक तारीख वाला एंट्री लगाता हूँ। अच्छा, जर्नल एंट्री करने से पहले आपको क्या लिखना चाहिए? जस्ट ऊपर में इन द बुक्स ऑफ, अगर किसी का बुक्स है तो यहाँ पर आप बस जर्नल लिख दो, यहाँ पर सिंपल जर्नल लिख दो। अगर कुछ नाम होता तो आप क्या लिखते, in the books of that person, in the books of that person करके लिखते। Okay, date, particular, ledger folio, इसका यूज मैंने आपको सिखाया था कि लेजर फोलियो का यूज क्या होता है, याद है आप लोगों को लेजर फोलियो का यूज? कोई मुझे बता सकते हो लेजर फोलियो का यूज क्या है? एनीबॉडी? किसी को याद है लेजर फोलियो किस काम पे आता है?
सर लेजर में एंट्री करने के लिए।
लेजर में एंट्री करने के लिए? हम्म।
सर, सर नंबरिंग डालने के लिए उसमें।
बोलो, और कोई बोल रहा था?
सर उस वो लेजर में जिस पेज नंबर मतलब जिस पेज नंबर में हम वो एंट्री कर रहे हैं वो वाला पेज नंबर इधर डालना है।
एग्जैक्टली, मतलब बेसिकली लेजर के साथ जर्नल का लिंक कराने के लिए, है ना, लिंक करने के लिए। जैसे मानो कि आप बाद में लेजर पोस्ट करते हो, ठीक है, लेजर में आपका अकाउंट बनाते हो, तो जो भी आपका सपोज आपका कैश अकाउंट है, ठीक है, तो आपका कैश अकाउंट में जब आप लेजर बनाते हो ना, वहां पर जर्नल फोलियो होता है। मैं आपको जब लेजर सिखाऊंगा तो वहां पर आपको बताऊंगा कि कैसे जर्नल फोलियो यूज किया जाता है लेजर में। तो लेजर में होते हैं जर्नल फोलियो और जर्नल में होता है लेजर फोलियो। तो ये जर्नल फोलियो नंबर और उधर लेजर फोलियो नंबर जर्नल के साथ लेजर को कनेक्ट करता है, और आप इसको क्या कर सकते हो, क्रॉस चेक कर सकते हो, ठीक है, आप क्रॉस चेक कर सकते हो। अगर किसी को लग रहा है कि लेजर में कुछ फॉल्ट है, कुछ एरर है, ठीक है, तो लेजर में एरर क्यों हो सकता है? लेजर में एरर हो सकता है ड्यू टू जर्नल। अगर जर्नल में गलत होता है, अगर जर्नल एंट्री गलत होता है तभी जाके लेजर एंट्री गलत होता है। अगर journal right then ledger also right, अगर journal wrong then ledger also wrong. तो इस तरह से अगर आपको कहीं भी कुछ एरर दिखता है तो फटाफट क्रॉस चेक कर सकते हो, जिसमें लेजर फोलियो आपको, यहाँ पर जर्नल फोलियो आपको ब-, बड़ा काम का यूज है। इसका रियल लाइफ यूज बहुत ज्यादा है। एग्जामिनेशन पर्पस में इसका एज सच तो कोई काम नहीं है, only except in the case of format. Okay, format के केस में इसका यूज बहुत अच्छा है, लेकिन, अ, अभी एज ए स्टूडेंट इतना ज्यादा यूज नहीं है, बट इन रियल लाइफ इसका यूज बहुत ज्यादा है सर। ओके सर, समझ में आ गया फिर से, वेरी गुड। तो चलो गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं। फर्स्ट जैन 2020 एंट्री क्या होना चाहिए? First Jan 2020 sold goods for rupees 10,000। Please tell me फटाफट, बोलो तो कोई।
Cash to sales.
Cash to sales, cash account debit to sales. कोई कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो? मेरा आवाज नहीं आ रहा है क्या?
आ रहा है sir.
Okay, cash account debit to sales account. Okay, फटाफट इसका डेबिट एंट्री बता दो 10,000, और यहाँ पर बता दो 10,000। हो गया ना पहला एंट्री। सेकेंड एंट्री बताओ ना क्या होगा entry.
Sachin account debit to sales account.
Sachin to sales, सिर्फ प्रगति बता रहे हैं, और भी कोई बताओ। स्निग्धा, क्या आवाज नहीं आ रहा है स्निग्धा?
नहीं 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 नहीं, आ रहा है, आ रहा है।
तो बता नहीं रहे हो answer. Sachin account debit to sales account. पहला वाला एंट्री में कैश टू सेल्स क्यों किया? कैश टू सेल्स इसलिए हुआ क्योंकि कैश, कैश मेरा बिजनेस पे आएगा ना, क्योंकि मैं जब सेल्स करेगा तो मेरा बिजनेस में कैश आएगा, ओके, तो कैश मेरे बिजनेस में इंक्रीज करेगा, दैट्स वाई डेबिटेड 10,000 में। और सेल्स मेरे बिजनेस में रेवेन्यू इंक्रीज करेगा, है ना, sales is my revenue, sales revenue में फिर से रीजन के साथ रोज मैं रीजन के लेके रोज बताऊंगा आपको, ठीक है। Sales is my revenue, revenue increase, cash is my asset, asset increase, asset increase, that's why debited, asset increase, that's why debited, sales increase, that's why revenue increase, that's why credited. Okay sir, sir narration तो लिख ही लोगे ना, being the, being the, being the goods sold for cash, being the goods sold for cash. Sir एक चीज बता दूं, आप लोगों ने गोल्डन रूल भी सीख लिया है ना, मतलब जो ट्रेडिशनल है that is golden rule, golden rule और ट्रेडिशनल रूल भी आप लोगों ने सीखा, और मॉडर्न और अकाउंटिंग इक्वेशन जिसको हम लोग बोलते हैं मॉडर्न या फिर अकाउंटिंग इक्वेशन रूल, सर दोनों, दोनों रूल आप लोगों ने सीखा कि नहीं सीखा? Please tell me. Golden rule भी हम लोगों ने सीखा और अकाउंटिंग इक्वेशन भी सीखा। आप जर्नल एंट्री करने के टाइम पे कोई भी एक प्रोसेस यूज कर सकते हो, ठीक है। You can use any process until and unless question mention anyhow, okay. अगर क्वेश्चन किसी तरह से कुछ मेंशन करता है तो ऑब्वियसली वो वाला रूल फॉलो करना है आपको, लेकिन अगर क्वेश्चन साइलेंट है, नॉर्मली जर्नल के क्वेश्चंस पे या जर्नल एंट्री में नॉर्मली नहीं बोलता है कि कौन सा रूल फॉलो करके आपको जर्नल एंट्री करना चाहिए, ठीक है। तो आप कोई भी फॉलो कर सकते हो। सर मैं रिकमेंड क्या करता हूँ, मैं रिकमेंड मॉडर्न करता हूँ बिकॉज ये मच मोर साइंटिफिक है सर, ठीक है। इसलिए रिकमेंडेशन तो ऑब्वियसली साइंटिफिक मतलब मॉडर्न या अकाउंटिंग इक्वेशन रहेगा, लेकिन गोल्डन रूल भी कोई खराब नहीं है सर, ठीक है। मैं इसको खराब नहीं बोल सकते, दोनों में आंसर आपका सेम आएगा, दोनों में आंसर आपका सेम आएगा, बस एनालाइज करने का जो प्रोसेस है वो थोड़ा अलग होगा, ठीक है। एनालाइज करने का प्रोसेस थोड़ा अलग होगा क्योंकि गोल्डन रूल में अकाउंटिंग सिस्टम अलग है और अकाउंटिंग इक्वेशन या मॉडर्न रूल में अकाउंटिंग जो बाइफर्केशन है, जो क्लासिफिकेशन है, वो थोड़ा और ब्रॉड है, और ब्रॉड होने के साथ साथ वो थोड़ा इजी एंड साइंटिफिक भी है। तो मैं देखना अभी जैसे जैसे मैं बात बढ़ाते जा रहा हूँ तो मैं आपको मेनली <coughs> मॉडर्न रूल में फोकस करके बता रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग प्लीज मेरे साथ साथ मॉडर्न रूल के साथ साथ ज्यादा प्रैक्टिस करो, बिकॉज ये आपको आगे का आपका जो अकाउंटिंग करियर है उसको ज्यादा अच्छा से बना पाएगा। जरूरी है सर, समय का मांग है तो हमें समय का मांग के साथ चलना जरूरी है, ठीक है।
Okay sir, Sachin account debit to sales. क्यों किया sir Sachin account debit to sales? Because Sachin is my debtor. Okay, Sachin मेरा डेटर है ना। Sold goods to Sachin for rupees twenty thousand, cash sales है या क्रेडिट सेल्स है? Sold goods to Sachin for rupees twenty thousand, is this cash sale और credit sale?
Credit sales.
It's a credit sale, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कहीं पे कैश मेंशन नहीं किया, ठीक है। ये सब कैसे आइडेंटिफाई करोगे? देखो टाइम टू टाइम आपको ना प्रैक्टिस हो जाएगा। आप लोग ध्यान से सुनना मेरा बात। जब तक कैश मेंशन नहीं कर रहा है, ठीक है, this is the first thing, क्योंकि cash is not mentioned, cash mention नहीं किया, एंड ये फर्स्ट पॉइंट था। एंड सेकेंड पॉइंट, सचिन का नाम पे बहुत ज्यादा फोकस है, सचिन का नाम पे फोकस किया गया है, तो क्योंकि सचिन के नाम पे फोकस एंड कैश मेंशन नहीं है, तो ऑब्वियसली ये क्रेडिट सेल है, ठीक है। दैट्स वाई क्रेडिट सेल है, तो सचिन आपका कौन हुआ? Sachin is our your debtor, Sachin is your debtor. और डेटर आपका कौन होता है? डेटर आपका एसेट होता है, है ना। Debtor is your current assets या एसेट्स, बिकॉज इससे आपको पैसा मिलने वाला है। तो जिससे आपको पैसा मिलने वाला है वो आपका डेटर है, वो आपका एसेट है। और बिजनेस में एसेट इंक्रीज हो रहा है, बिजनेस में एसेट इंक्रीज हो रहा है। सर पैसा तो अभी तक आया नहीं, आएगा, हाँ सर वो आएगा वाला भी हुआ एसेट में ही आता है, आया नहीं आएगा भी एसेट ही होता है, ओके। और सेल्स जो है आपका, sales is your revenue, sales is your revenue, revenue आपका इंक्रीज हो रहा है, रेवेन्यू क्योंकि सेल बढ़ेगा तो रेवेन्यू इंक्रीज होगा, तो इंक्रीज होगा तो क्रेडिटेड, ओके। तो यहाँ पर भी आपका एंट्री हो जाता है, यहाँ पर भी एंट्री हो जाता है ट्वेंटी थाउजेंड का, ट्वेंटी थाउजेंड का डेबिट, ट्वेंटी थाउजेंड का क्रेडिट। नरेशन में क्या लिख लोगे? नरेशन में लिख दोगे being the goods, being the goods sold to Sachin, sold to Sachin on credit. ऐसा होना चाहिए आपका नरेशन, ओके। मतलब नरेशन ऐसे, ऐसा लैंग्वेज में आपका नरेशन होना चाहिए ताकि एक, अ, अननोन पर्सन ऑफ अकाउंट्स, जिसको अकाउंट्स का कुछ भी नहीं पता, मतलब that person doesn't know the ABCD of accounts, but that person also can understand कि what is the transactions and what is happen here, ठीक है, क्या हुआ है यहाँ पर, ये सब उनको समझ में आ जाएगा। आपको समझ में आ रहा है ना सर? सर एंट्री शायद आप लोगों का सही हुआ था, स्निग्धा एंट्री तो सही हुआ होगा, आप लोगों ने आपने होमवर्क किया था या फिर बाकी ने भी होमवर्क किया होगा, एंट्री शायद सही था, लेकिन रीजन मैं फिर से एक बार आपके साथ एनालाइज कर रहा हूँ, आपको समझ में आ रहा है ना?
Yes sir.
Yes sir.
Okay, तो एक तारीख वाला एंट्री हो गया, दो तारीख वाला एंट्री भी हो गया। मैं अभी आपको थर्ड एंट्री में लेके जाता हूँ। इलस्ट्रेशन सेवन का सोल्यूशन चल रहा है। अच्छा, सांभवी ज्वाइन की हो, सांभवी के पास क्वेश्चन नहीं है। मैं सांभवी को क्वेश्चन शेयर कर लेता हूँ। सांभवी आप देख लो क्वेश्चन, शायद सांभवी को मैंने शेयर किया नहीं किया। सबके पास क्वेश्चन है ना?
हाँ sir.
Yes.
Okay, सांभवी को थोड़ा शेयर कर लेता हूँ। ओके सांभवी, आप अभी नीचे वाला खो-, खोलना, मतलब मैंने दोनों पीडीएफ आपके साथ शेयर किया। जो सेकंड लाइन में जो पीडीएफ है आपका उसमें ओपन करना और इलस्ट्रेशन सेवन करना, तो आप कनेक्ट हो सकते हो क्लास के साथ। ओके सर, समझ में आया, चलो no problem. Next sir, point number three, point number three मतलब तीन तारीख वाला मैं डेट बताता हूँ। तीन तारीख में क्या हुआ, तीन एक बीस में, तीन एक बीस में आपने sold goods to Amit rupees thirty thousand against a current dated cheque. क्या एंट्री होगा please tell me. Sold goods to Amit for rupees thirty thousand against a current dated cheque, क्या करना चाहिए?
Sir bank account D R to sale account.
Sir, sales
DR नहीं बोलना, डेबिट। डीआर का है, डीआर लिखते हैं बोलते नहीं है। बैंक अकाउंट हम लोग डीआर डॉट लिखते हैं, लेकिन ये बोलने के टाइम पे डीआर डॉट नहीं बोलेंगे, बोलने के टाइम पे ऑलवेज हम लोग डेबिट बोलेंगे, ठीक है, डेबिट बोलेंगे। बैंक अकाउंट डेबिट टू क्या बोले Vishwajeet? Bank account debit to sale, okay sales account.
Sir sale sale account.
Bank को क्यों डेबिट किया, रीजन बताओ फास्ट।
Sir क्योंकि चेक आ रहा है।
ऐसा नहीं रे बाबा, चेक आ रहा है, चेक आ रहा है। मैं आपको मॉडर्न रूल सिखाया, मॉडर्न रूल आपको पता है, अब मॉडर्न रूल को यूज करके बताओ, चेक आ रहा है तो डेबिट कर देंगे क्या? रीजन बताओ, चेक आने के साथ क्या डेबिट का रिलेशन है?
Sir bank account asset asset increases.
sir bank is
तो एसेट इंक्रीज हो रहा है।
बैंक अकाउंट एसेट है, हाँ very good. Bank account asset है, है ना, बैंक आपका आ रहा है तो बैंक आपका एसेट है, एसेट इंक्रीज हो रहा है, दैट्स व्हाई डेबिटेड। जब भी मैं आपको रीजन पूछूं आप रीजन बताओ, नहीं आ रहा है जा रहा है, ये क्या मतलब गाना लगा के रखते हो। मैं नॉट ओनली यू, मैक्सिमम जब भी मैं किसी को पूछता हूँ ना कि आ रहा है जा रहा है, ये आ रहा है जा रहा है का क्या कॉन्सेप्ट है? आ कोई ना कोई आएगा और कोई ना कोई जाएगा, आने जाना छोड़ के दुनिया में कुछ है ही नहीं। लेकिन आना जाने के अंदर कुछ बात होता है, कुछ स्टोरी होता है, कुछ कहानी होते हैं, और वो कहानी के कारण ही स्टोरी में रीजन आता है, तो वो रीजन आपको बताना है। Bank account debit asset increase, sales क्यों?
सेल्स को क्रेडिट क्यों?
क्योंकि सर रिवेन्यू इंक्रीज हुआ।
क्योंकि रेवेन्यू इंक्रीज हुआ। रेवेन्यू is my increment हालत में है, दैट्स वाई। वेरी गुड, ऐसा बताओ ना। ओके, मैं सबको अलग-अलग करके पूछूँगा, ठीक है, नाम ले लेके पूछूँगा अलग-अलग करके, तो बोलना आप लोग। नीचे ये वाला हो गया थर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड। नरेशन क्या लिखेंगे इसका? Being the goods sold against a current dated check, okay, against a current dated check, being the goods sold against a current dated check. तीन तारीख क्लियर, चार तारीख में आ जाते हैं ऐसा। जिसको पूछूँगा वो बताना, ये मुझे बताना काजल। काजल चार तारीख का एंट्री बताओ तो।
Sir Atul account debit to sales account.
Okay Kajal, reason बता दो ना, अतुल को क्यों डेबिट किया हम लोग? Atul account debit to sales account, entry is एकदम ओके, एंट्री में कोई प्रॉब्लम नहीं है, but please give me, give me the reason fast.
Sir Atul जो है वो मतलब गुड्स को खरीदा है,
Atul goods को खरीदा है, हाँ अतुल तो गुड्स को खरीदा है।
तो वो इस एसेट उसका बढ़ रहा है ना, तो वो डेबिट जाएगा।
हम्म, नहीं ऐसा नहीं सोचना है काजल, आपको ऐसा सोचना चाहिए कि क्वेश्चन क्या है। देखो आपको अतुल के नजर से नहीं देखना है, आप जो भी सोचो आपके नजर से देखो, ठीक है। Sold goods to Atul of the list price of thirty thousand at a trade discount of ten percent, है ना, ये है क्वेश्चन। आपने अतुल को सेल किया थर्टी थाउजेंड का गुड्स, जिसमें आपने उसको ट्रेड डिस्काउंट दिया टेन परसेंट, ठीक है। तो अतुल का क्या हो रहा है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आपका क्या हो रहा है इंपॉर्टेंट है। मतलब आपके नजर से, you here, आपके नजर से अतुल क्या है, आपके नजर से अतुल डेटर है, क्योंकि आप अतुल को सेल कर रहे हो तो क्रेडिट सेल है ना, तो अतुल आपका क्रेडिट सेल होने के कारण अतुल आपका डेटर बन रहा है। तो आप जस्ट इमेजिन करो कि आपने जो सेल किया उसका पैसा आपको मिला नहीं, ठीक है। अतुल का क्या हो रहा है ये अतुल समझेगा, आपका क्या हो रहा है आप ऐसे सोचो, आपका सोचने का तरीका सही होना चाहिए, ठीक है। एंट्री सही हो जाना it's not a big issue, या तो डेबिट होगा या तो क्रेडिट होगा, लेकिन एंट्री करने के पहले का जो सोच है, जो थॉट प्रोसेस है, वो एकदम क्लियर रखो। आप सोचो कि अतुल आपका कौन है, अतुल मेरा डेटर है क्योंकि अतुल से मुझे पैसा मिलने वाला है, तो आपका एंट्री क्या होना चाहिए, ये हो जाएगा। अच्छा थर्टी थाउजेंड होगा क्या एंट्री में?
अमाउंट क्या होगा?
Sir twenty seven thousand.
Very good, 27,000। Because क्या लिखोगे नीचे लिख देना नरेशन में, being the goods sold at a trade discount. Trade discount का कोई एंट्री नहीं होता, मैं आपको लास्ट क्लास में बताया था, क्योंकि ट्रेड डिस्काउंट बिजनेस का पॉलिसी है, ठीक है, ये प्री डिटरमाइंड होते हैं। Being the goods sold at a trade discount of 10%, अब हिसाब भी दिखा दो, list price 30,000 less trade discount 10% equals to 3,000, तो अल्टीमेटली 27,000। ये नीचे आप शो कर दो। तो यहाँ पर Atul debit 27,000 to sales 27,000। सबको एग्री हो मेरे साथ या कोई डिसएग्री हो sir?
Sir agreed.
No sir.
Okay, agree हो तो कोई बात नहीं सर, डिसएग्री हो अगर कहीं पर होंगे तो बोलो, बोलना जरूर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा उसमें। जस्ट अ मिनट, ओके, तो 3 एंड 4 तारीख क्लियर है सर, वेरी गुड। 3-4 अगर क्लियर है तो 5 तारीख बताओ मुझे। 5 1 20, मैं जिसको पूछूँगा वो बताना। निकिता, मेरा आवाज आ रहा है? निकिता, निकिता मुझे 5 का एंट्री बताना। अच्छा, किसी का अगर रॉन्ग होगा तो शर्माने का कोई मतलब नहीं है, it's just a normal process, ताकि मैं आप सबको एक एंगेज करके ब-, काम कर सकूँ, दैट्स वाई। तो आपको चिंता करने का जरूरत नहीं कि मेरा नहीं हो रहा है। हो सकता है किसी का थोड़ा इजी जा रहा है, किसी का थोड़ा टफ जा रहा है, कुछ भी हो सकता है। निकिता मुझे बताओ 5 तारीख में क्या होगा? Sold goods to Sunil of the list price of one lakh twenty five thousand less 20% trade discount and received a current dated check under a cash discount of 2%. क्या करेंगे 5 तारीख में? निकिता, निकिता नहीं है क्या? ओके, निकिता नहीं है। स्निग्धा बता दो फिर। स्निग्धा,
सर मैंने bank account debtor discount allowed account debtor to sales account किया।
बैंक अकाउंट डेबिट, बैंक अकाउंट डेबिट, ये डेबिट कहना स्निग्धा, डेटर नहीं, डेटर अलग होता है,
हाँ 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 डेबिट।
डेटर अलग होता है। डेटर मीन्स, डेटर मीन्स जिनसे आपको पैसा मिलेगा, ओके।
हाँ
डेटर मतलब from whom you will get money, जिसको आपने कुछ सेल किया and you will return back money from that person, they are called debtor.
हाँ
And debit is a different word, ठीक है। डेटर के साथ ये कुछ सिमिलर दिखता है, but debit and debtor is not the same word, okay.
हाँ, वो मुँह से निकल गया।
স্যার এটা কত নম্বরের সাম স্যার?
এটা সাত নম্বরের সামসটা, সাত নম্বরের সামসটা করছি। Bank account debit, very good. Discount allowed account debit, reason भी बता दो स्निग्धा।
सर अ, इसमें हम ये सेल्स मतलब हम
First tell me, first tell me bank account को क्यों डेबिट किया?
क्योंकि वो एक एसेट है हमारा।
Bank is our asset, very good. Asset मेरा इंक्रीज हो रहा है, okay, that's why debited, very good.
डेबिट होगा।
Discount allowed को क्यों डेबिट करेंगे?
एक्चुअली इसमें मेरा डाउट है।
ओके, डिस्काउंट अलाउड को इसलिए डेबिट करना चाहिए बिकॉज, आ, आप जब सेल करते हो ना, आप जब सेल करते हो, जस्ट लुक एट दिस, आप जब सेल करते हो, आपने सेल किया, सेल करने के टाइम पे आप डिस्काउंट दूसरे को देते हो, ठीक है, मतलब you provide discount to others, ठीक है।
हाँ।
जैसे यहाँ पर क्या हुआ, sold goods to Sunil of the list price of 1,25,000 less 20% trade discount and received a current dated check under a cash discount of 2%. Okay, तो आपने एंट्री क्या किया, bank account debit, discount allowed account debit, मतलब ये कैश डिस्काउंट वाला डिस्काउंट है, ओके। ये जो डिस्काउंट अलाउड है ये कैश डिस्काउंट है।
हम्म,
जो लोग बाकी लोग भी सुन लो ठीक से, ये कैश डिस्काउंट वाला डिस्काउंट है, डिस्काउंट ट्रेड डिस्काउंट वाला डिस्काउंट आप एंट्री नहीं कर सकते। तो ये है डिस्काउंट अलाउड वाला कैश डिस्काउंट। और जब आप किसी को डिस्काउंट देते हो ना, ये आपके लिए एक एक्सपेंस है, ठीक है। सपोज जस्ट, जस्ट, जस्ट देखो, आप बिजनेसमैन, हमेशा मैं रोज बोलता हूँ कॉमर्स का जब भी पढ़ाई करोगे ऑलवेज थिंक लाइक अ, मतलब अपना पोजीशन जो है ना एक बिजनेसमैन की तरह सोचो। आपका एक शॉप है, ठीक है, आपका एक शॉप है, आपके शॉप में एक प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का दाम क्या है, प्रोडक्ट का दाम है 1,25,000। मैं आपको स्टोरी सुना रहा हूँ, आप स्टोरी ध्यान से देखो, यही वाला स्टोरी। आपके आपका, आप एक शॉप का ओनर हो, आपके दुकान में एक प्रोडक्ट है जिसका दाम है 1,25,000। आपने जानबूझ के, ताकि कस्टमर अट्रैक्ट हो जाए, आप जानबूझ के प्रोडक्ट का प्राइस को क्या करते हो, वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करके इंक्रीज करके रखते हो और फिर आप जानबूझ के शो करते हो, जानबूझ के, it's, it's a pre determined, okay, it's a pre determined and it's a, uh, क्या बताऊं मैं, मतलब ये, नॉर्मल uh, होता है, ऐसा नॉर्मल ही है, मतलब बिजनेस प्रैक्टिस है एक तरह का कि ट्रेड डिस्काउंट ना कुछ डिस्काउंट नहीं है एक्चुअल में, it's a business policy. Product price को इंक्रीज करके डिस्काउंट दिखा के लोगों को एक अट्रैक्ट करना, it's a marketing, marketing tricks, ठीक है। देखना आप लोग जैसे शॉपिंग मॉल में जाते हो ना, सबको ही आप लोग शॉपिंग मॉल में जाते हो, शॉपिंग मॉल में जहां पर भी ना थोड़ा डिस्काउंट का कोई एक, अ, ब-, मतलब एक, अ, छोटा सा भी कहीं पर दिख जाए ना कि वहां डिस्काउंट चल रहा है इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड में आपको दिख रहा है ना, तो आप तुरंत वहां भाग भाग के जाते हो। एक्चुअली वो प्री डिटरमाइंड प्राइस होते हैं, ठीक है। तो वो ट्रेड डिस्काउंट देख के ही ना आपको लगता है कि अच्छा तब तो अच्छा रहेगा, थोड़ा सेविंग हो जाएगा, ठीक है। तो लेकिन शॉप ओनर के पर्सपेक्टिव में अगर देखा जाए तो ट्रेड डिस्काउंट, जैसे यहाँ पर कितना अमाउंट का ट्रेड डिस्काउंट है, ट्वेंटी परसेंट। तो ये जो ट्वेंटी परसेंट ट्रेड डिस्काउंट है, ये one lakh twenty five thousand के ट्वेंटी परसेंट कितना होता है, please tell me.
One lakh.
Twenty five.
Twenty five thousand, twenty five thousand, one lakh twenty five thousand का ट्रेड डिस्काउंट ट्वेंटी परसेंट मतलब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो अल्टीमेटली इसको कहेंगे क्या जानते हो, इनवॉइस प्राइस। मतलब अल्टीमेटली आप दूसरे को सेल करोगे तो आपका एक इनवॉइस प्राइस आएगा, मतलब जिसका बिल आप लोगों को दोगे बिल का अमाउंट होगा एक लाख, ओके। और फिर आप क्या बता रहे हो कि अगर कोई एक लाख आपको एट ए टाइम दे रहा है ना, एंड सिंगल टाइम पे अगर आपको कोई वन लाख पे करता है विदाउट एनी इंस्टॉलमेंट वगैरह, तो आप क्या कर रहे हो, मतलब यहाँ पर आपने कैश डिस्काउंट दे रहे हो, मतलब जब वो हाथों हाथ आपको वन लाख दे रहा है तो आपका कहना है कि एक्स्ट्रा और कैश डिस्काउंट, जैसे बिग बाजार में हमारे यहाँ पर कोलकाता में बोलता रहता है कि হ্যাঁ বন্ধুরা আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আজকের এক লাখ টাকার পারচেজ করলে দু পার্সেন্ট ক্যাশ ডিসকাউন্ট, একদম অফারটা নেওয়ার জন্য বন্ধুরা একদম রেডি থাকুন, এরম ভাবে বলে। Am I right or wrong? Hello sir, हम सेल्समैन नहीं है, हम बस समझा रहे हैं। ऐसा करके बोलता है कि नहीं बोलता? कोलकाता में जो लोग देखे हो, दूसरा जगह में वहां का लैंग्वेज में बोलता होगा, लेकिन कोलकाता में बंगाली में बोलता है और इस तरह से बोलता है। अरिजीत, स्नेहाशीष, इन लोगों को मैं बोलूंगा ऐसे बोलता है कि नहीं बोलता?
হ্যাঁ স্যার, একদম স্যার, চরিত্র স্যার।
हाँ सर, हाँ सर।
ठीक है सर, आप बिग बाजार में सेल्समैन का काम करते थे क्या? हाँ सर, मेरा बस चले ना मैं हर तरह का काम कर लूं, फर्क नहीं पड़ता मुझे। अगर कोई चीज मुझे सीखने को मिल जाए ना, मैं हर चीज कर सकता हूँ। ओके सर, क्या बात करते हो सर, लैट्रिन भी साफ कर सकते हो? हाँ हाँ सर कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। Invoice price one lakh, cash discount two percent, ठीक है। मतलब खुशी से कंपनी आपको दे रहा है, लेकिन ये जो खुशी है ना, ये कंपनी खुशी से दे रहा है क्योंकि वो कस्टमर का दिल जीतना चाहता है, लेकिन ये दिल जीतना उनका ना थोड़ा खर्चा है, ठीक है। Just Snigdha, point to be noted. हाँ, ये जो कस्टमर का दिल जीतना है ना, ये कस्टमर का हार्ट को विन कर रहा है कि 2000 कस्टमर को एट ए टाइम में डिस्काउंट मिल रहा है और अल्टीमेटली कस्टमर के जेब से 98,000 खर्चा होगा, तो बिजनेसमैन को कितना मिलेगा? एज ए शॉप ओनर आपको कितना मिल रहा है?
98,000। लेकिन 98 इसका मतलब ये 2,000 आपका क्या है? This 2,000 is your expense, ये आपका खर्चा है, दिस इज योर एक्सपेंस। आप अपना इनकम को कम कर रहे हो तो अल्टीमेटली ये आपका एक्सपेंस है। ये आप पहले से ना अपना बजट में, अपना जो ब-, ब-, मतलब सेल्स बजट है वहां पर आप इसको अ-, अलग से रेडी रखते हो कि हाँ हम इतना खर्चा करेंगे डिस्काउंट के लिए ताकि और कस्टमर को हम लोग अट्रैक्ट कर सके और कस्टमर बेस बढ़ा के हम अपना बिजनेस को ग्रो करेंगे धीरे धीरे। प्रॉफिट उसका होगा लेकिन प्रॉफिट मार्जिन कम कर देगा, प्रॉफिट मार्जिन को कम कर देगा। और कभी-कभी मतलब प्रॉफिट मार्जिन रहता ही नहीं है। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जब कंपनी अपना सेल को बूस्ट करना चाहता है, जब कंपनी अपना सेल को बूस्ट करता है ना, तो सेल बूस्टिंग के टाइम पे प्रॉफिट होता ही नहीं है, ठीक है। वो चाहते हैं कि सिर्फ उसका वैल्यू बेस्ड हो, कस्टमर का एक प्रैक्टिस हो जाए उनके साथ, ताकि वो और कहीं ना जाए, सिर्फ उनके पास आए। लेकिन ये कैश डिस्काउंट उनके लिए थोड़ा महंगा होता है sir, that's why this is expense. बताओ प्लीज, ये कैश डिस्काउंट एक्सपेंस क्यों है, इसका क्लैरिटी है कि नहीं, बताओ प्लीज।
हाँ सर, अब समझी मैं।
ओके, अब समझ में आ रहा है। और क्योंकि ये एक्सपेंस है और एक्सपेंस इंक्रीज होता है तो क्या होता है, एक्सपेंस इंक्रीज मतलब debit. Okay, and sales is your revenue, sales is your revenue, sales is your revenue, और रेवेन्यू भी इंक्रीज है, आपका सेल हो रहा है, है ना, sales is your revenue, revenue increase मतलब क्रेडिट। तो बैंक अकाउंट डेबिट क्या हो जाएगा, बैंक अकाउंट डेबिट तो बैंक अकाउंट में आपका आ जाएगा 98,000। ओके, बैंक अकाउंट में तो 98,000 आ रहा है, डिस्काउंट अलॉट में 2,000 जाएगा और रेवेन्यू आपका बेसिकली 1 लाख का हो रहा है। प्लीज टेल मी, 5 तारीख का एंट्री क्लियर है कि नहीं? अगर निकिता है तो निकिता सुन रहे हो तो निकिता को भी मैं बताऊंगा, निकिता क्लियर है कि नहीं?
हाँ सर। हाँ।
ओके, तो बैंक इसलिए डेबिट हुआ, रीजन के साथ बताया मैंने, भूलना नहीं है, ठीक है, प्लीज डोंट फॉरगेट। बैंक क्यों डेबिट हुआ, स्निग्धा ने बताया था। डिस्काउंट अलाउड भी डेबिट हुआ, थोड़ा डाउट था, मैंने डाउट क्लियर किया। एंड टू सेल्स रेवेन्यू है हमारा, ये भी रेवेन्यू है, दैट्स वाई क्रेडिटेड। तो each and every point sir यहाँ पर एक लाख पच्चीस का बाकी हिसाब क्या करेंगे सर? अभी मैंने आपको वर्किंग नोट में दिखाया ना, अब उसको वर्किंग नोट में दिखा दो। अच्छा सर, इसका पूरा कंप्लीट आंसर कैसा होगा? आपने जर्नल एंट्री तो कर दिया, ओके, अब नीचे आप ना नरेशन लिख दो, बीइंग। सर देखो जितना डिटेल्स में आप कॉपी में अभी लिखोगे ना, आप बाद में जब खुद से देखोगे उतना डिटेल्स में आपको फटाफट पता चल जाएगा। लेकिन अगर आप अभी डिटेल्स में नहीं लिखोगे और बाद में सोचोगे क्या हुआ, आपको ना कोई मतलब आइडिया ही नहीं लगेगा। इसीलिए मैं ब-, बताऊंगा आपको कि डिटेल्स में लिख के अभी से रखो ताकि आपके लिए एक बहुत बड़ा एसेट हो जाए और लाइफ लॉन्ग एसेट होगा sir. Being the goods sold against Current dated check at a trade discount of 20% and cash discount of 2%। ये होगा आपका नरेशन, ठीक है, ताकि कोई भी non accountant person, non accounting person इसको अंडरस्टैंड कर सके। नीचे आप हिसाब दिखा देना सर, वर्किंग्स दिखा देना, ठीक है। वर्किंग्स में आपको क्या शो करना चाहिए, लिस्ट प्राइस कितना था प्रोडक्ट का, प्रोडक्ट का लिस्ट प्राइस था सर 1,25,000 का। I have already shown this to you just before this. List price 1,25,000, just less trade discount 25,000, invoice price 1 lakh, less cash discount, अच्छा दिस इज 20% था ये, कैश डिस्काउंट 2% है, 1 लाख का 2% कितना हो जाता है 2000, अल्टीमेटली हो जाता है आपका 98,000। ये होगा आपका वर्किंग, जो इसके नीचे दिखाना चाहिए। Just look at this, this 90,000, 98,000 is here, जो आपको बेसिकली बैंक अकाउंट में मिला। ये डिस्काउंट अलाउड जो है ये चला गया आपका यहाँ पर, और ये जो इनवॉइस प्राइस है अल्टीमेटली आपका यहाँ पर आ गया। मतलब अगर आप वर्किंग कैलकुलेट कर लोगे ना तो आपका जर्नल एंट्री हो जाएगा। जब भी आपको ऐसे कॉम्प्लेक्स एंट्री दिखे तो फर्स्ट ना आप फटाफट ना वर्किंग्स बना लो। आपको बात समझ में आ रहा है मेरा? जैसे ही आपके सामने कोई कॉम्प्लेक्स एंट्री आ जाए ना, आप फटाफट ना उसका वर्किंग्स बना लो। अगर आप वर्किंग्स बना लोगे ना तो आपका एंट्री में कभी भी गलती नहीं होगा। क्या आपको समझ में आ रहा है? किसी को कोई डाउट लग रहा है इसमें, या फिर समझ में क्लियर आ, आ रहा है?
না স্যার, বুঝতে পারছি।
ओके, हमेशा ऐसा करना सर, कितना फास्ट आप आंसर दे रहे हो इट्स, इट्स नॉट इम्पोर्टेंट, कितना सही कर रहे हो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके ओके सर, 5 तारीख क्लियर है। चलो सर 6 तारीख का कहानी देख लेते हैं। 6/1/20, 6 तारीख को क्या हुआ ये मुझे बताएगा अरिजीत, बताना। ओके अरिजीत, 6 तारीख को sold goods to Sahil of the list price of 1,25,000 less 20% trade discount and 2% cash discount and paid 40% by check.
अरिजीत मेरा आवाज आ रहा है तुझे?
Yes sir.
Arijit बता क्या करेंगे छह तारीख का एंट्री बोल। अरे शर्माने का कोई बात नहीं, कोई किसी को कुछ नहीं बोलेगा, जो बोलूंगा मैं बोलूंगा। बोल फटाफट।
Sir bank bank account debit
Bank account debit,
discount allowed account debit
bank account debit, discount allowed debit,
to Sahil account.
debit to Sahil account, to Sahil account. Bank debit, discount debit to Sahil. Amount क्या होगा? अमाउंट क्या होगा? अमाउंट अरिजीत
Sir এটা তো ক্যালকুলেট করতে হবে।
तो করে বল, করে বল। प्रगति क्या होगा बोलो,
हाँ सर.
क्या होगा जवाब बताओ,
Sir bank account debit discount sir bank account debit sir पूरा सॉल्यूशन करके बताएं
कितना होगा? हाँ बताओ, वही तो करने बोल रहा हूँ।
या डायरेक्ट अमाउंट या डायरेक्ट अमाउंट बताएं सर?
अमाउंट बताओ।
Sir bank account debit thirty nine thousand two hundred
Thirty nine thousand two hundred,
discount allowed eight hundred.
eight hundred.
Sir वहाँ टू साहिल अकाउंट नहीं होगा सर, साहिल अकाउंट भी डेबिट ही होगा।
Sahil account debit ही होगा।
हाँ सर।
अच्छा, और कोई कुछ कहना चाहोगे?
सर
बोलो।
सर सेल्स अकाउंट होगा वहाँ पे।
सा,
कौन शांभवी बोल रहे हो?
सर हाँ हाँ सर सा, अ, मैंने दो अ, दो एंट्री सर इसमें लिखा है Sahil account debit to sales account पहले sir one lakh और फिर second entry होगा bank account debit discount account allowed debit to Sahil account sir और बैंक अकाउंट में होगा thirty nine thousand two hundred discount में होगा एट हंड्रेड और टू साहिल अकाउंट होगा फोर्टी थाउजेंड।
शांभवी बोलो। Very good, very good, very good, ये एकदम सही हुआ है। इसमें ना दो एंट्री करो सर।
सर मेरा जॉइंट एंट्री ही था।
हाँ तुम जॉइंट एंट्री कर रहे हो, ठीक है, लेकिन जॉइंट एंट्री में सर कंफ्यूजन है, ठीक है।
हाँ।
मैं आपको इतना बताऊंगा कि हमेशा ना ऐसे बाइफर्केट कर दो ताकि आपको भी सुविधा हो जाए, ठीक है, आपको भी सुविधा हो जाए। मैं आपका बात समझ सकता हूँ कि आप जैसे बोल रहे थे साहिल डेबिट है, लेकिन साहिल यहाँ तो डेबिट नहीं होगा, साहिल होगा तो डेबिट पहले होगा। लेकिन जिनको पूरा टोटल कंफ्यूजन हो गया, मैं उनका कंफ्यूजन दूर करता हूँ, ध्यान से देखो। कॉम्बाइन एंट्री भी आपको बताता हूँ कि अगर कॉम्बाइन करके होगा तो क्या होगा, लेकिन जैसे मैं इसको अलग करता हूँ तो आपको ज्यादा क्लैरिटी होगा और आप ऐसे ही सीखो, ज्यादा सुविधा है उसमें। पहला एंट्री देखो, फर्स्ट आपने क्या किया, सोल्ड गुड्स टू साहिल, आपने साहिल को गुड्स सेल किया। लिस्ट प्राइस क्या है, 1,25,000 का है। 20% का आपने ट्रेड डिस्काउंट दिया, 2% का आपने कैश डिस्काउंट दिया and paid 40% by cheque किया। सबसे पहले क्या करना चाहिए जानते हो? सबसे पहले ना वर्किंग कर लो, ये हम-, आपका फर्स्ट प्रायोरिटी होना चाहिए वर्किंग्स। तो वर्किंग्स में आपका दो वर्किंग्स होना चाहिए, एक वर्किंग्स वन, ठीक है, जिसमें आपका लिस्ट प्राइस क्या है, लिस्ट प्राइस है आपका 1,25,000 less trade discount, less trade discount 1,25,000 का 20%, 20% का ट्रेड डिस्काउंट मतलब 25,000 यहाँ लेस हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा 1 लाख। ये हो जाएगा आपका अल्टीमेटली सेल्स अमाउंट, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, invoice price. Invoice price matter को मैं सिंपल रखना चाहता, आपका list price 1,25,000 है, डिस्काउंट आपने दिया 25,000 का, इनवॉइस आपका कितना चला गया, मतलब इनवॉइस कितना का रेडी हुआ, 1 लाख का। ये आपका पहला केस है। दूसरा केस क्या है आपका, दूसरा केस में मतलब ये आपका पहला सिचुएशन होने के बाद अब साहिल जो है ना वो आपको बेसिकली बहरा, मतलब आप साहिल को बोल रहे हो कि भाई अगर हम 2% तुमको कैश डिस्काउंट देंगे, ठीक है, अगर जब तुम पे करोगे, लेकिन उसने पेमेंट ना आपको सिर्फ 40% ही कर रहा है, होल अमाउंट पेमेंट नहीं कर रहा है। मतलब ये जो टोटल 1 लाख है, ये 1 लाख ही तो पेमेंट करना चाहिए साहिल को, लेकिन साहिल आपको करेंटली टोटल पेमेंट नहीं कर रहा है, ओनली 40% पेमेंट कर रहा है। तो क्योंकि साहिल आपको सिर्फ 40% पेमेंट कर रहा है, तो आपका बैंक अकाउंट के हिसाब क्या होगा, तो आपका हिसाब कुछ ऐसा हो जाएगा, मैं आपको वर्किंग्स में बता रहा हूं पहले। Payment subject to cash discount है, payment subject to cash discount, ये सब आप लिख लो sir. Payment subject to cash discount, subject to cash discount में 40% ऑफ 1 लाख, 40% ऑफ 1 लाख कितना है, 40,000 है। ओके, 40% ऑफ 1 लाख इज forty, 40,000, less कर दो सर कैश डिस्काउंट, है ना, क्योंकि जैसे ही पेमेंट मिलेगा, मतलब, अ, साहिल आपको पेमेंट करेगा, आप साहिल को कैश डिस्काउंट दे दोगे। जैसे ही साहिल आपको पेमेंट करेगा, आप साहिल को कैश डिस्काउंट दोगे, वो भी कितना परसेंटेज का, 2% का, 2% कैश डिस्काउंट। तो 40,000 का 2% कितना हो जाता है, 800। अल्टीमेटली साहिल आपको कितना पेमेंट करता है, तो net payment currently, net payment made 39,200। Okay, तो ये दो अलग-अलग घटना सबसे पहले आपके साथ हुआ। पूरा घटना एक ही घटना है, लेकिन अगर हम इसको अलग हिसाब से देखें कि पहला तो एक लाख का प्रोडक्ट सेल हुआ, तो आपने सिंपल एक लाख का जर्नल एंट्री किए, Sahil account debit one lakh to sales account, आपका यहाँ पर नरेशन हो जाएगा। अच्छा, ये वर्किंग वन जो है ना, इसके नीचे लिख देना this workings is connected with this, okay. पहला एंट्री का वर्किंग्स मैंने पहले ही दिखा दिया आपको। फर्स्ट मतलब जर्नल का ये है वर्किंग्स और सेकंड का ये है वर्किंग्स, ओके, ये सेकंड का है। आपका यहाँ पर नरेशन क्या होना चाहिए? आपके यहाँ पर नरेशन होना चाहिए being the goods sold to Sahil, being the goods, sorry, ये देखो ये सपना चौधरी आज भी आ रहा है। कौन है ये सपना चौधरी? आप लोगों ने देखा? हेलो,
हाँ सर।
देखा आप लोगों ने?
है।
हाँ।
कौन है? मुझे समझ में ही नहीं आ रहा है कौन है।
Sir Haryanvi dancer.
हाँ, ये तो हर-, हरियाणी डांसर मुझे भी पता है, वो क्या करेगा मेरे यहाँ पर क्लास में। हरियाणी डांसर है, बात तो अच्छा बोला तूने, चलो छोड़ो।
तो सर फिर उसको ईमेल कहाँ से मिला होगा सर? कोई तो कुछ बदमाशी किया होगा तभी हुआ है।
ईमेल नहीं मिला होगा, हो सकता है व्हाट्सएप में लिंक शेयर किया है, या फिर हो सकता है कोई स्टूडेंट ही है जिसका मतलब जो नाम किसी अपने माँ के फोन से हो या किसी से ज्वाइन कर रहा है, पता नहीं क्या कर रहा है।
सर एक बार ज्वाइन करके देखिए ना कौन है सर।
একবার নিয়ে দেখো না কে।
सर
सर एक बार
हाँ?
एक बार एक्सेप्ट करके देखिए ना कौन है,
देख
তো তুমি নিয়ে দেখে নাও না
नहीं, नहीं,
बात करके हम लोग म्यूट कर देते हैं।
কে, তো শিওর হতে পারো।
नहीं, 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 पता नहीं कौन होगा। आजकल कितना सारा क्लास के अंदर आके क्या क्या उल्टा बोलेगा, कोई फत-, पता है किसी का पर्सन का, छोड़ो। <laughs> ये कोलकाता में हुआ है जूम क्लास में ऐसा कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है, छोड़ो।
सर कोलकाता में यहाँ पे भी सर वही सब चल रहा है जॉब।
<laughs> नहीं नहीं, मैं बहुत सिक्योरली प्लेटफॉर्म को, को चलाता हूँ। <laughs> मैं एकदम ये सब आ-, आज तक ऐसा नहीं होने दिया। Okay, being the good sold, being the good sold to Sahil, being the good sold to Sahil at trade discount, at a trade discount of 20%. ये हो गया आपका पहला नरेशन, और सेकंड नरेशन आपका हो जाएगा being 40% payment made to Sahil Under a cash discount, under a 2% cash discount. लिख लो सर, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। मुझे बताओ प्लीज क्लियर है कि नहीं? स्निग्धा क्लियर है? स्निग्धा
यस सर।
ठीक है। जब भी ऐसे कॉम्बिनेशन एंट्री होगा ना, आप इसको अलग कर दो।
मेरा गड़बड़।
पहला केस में आप सेल का एंट्री करो, ये सेल ड्यू हो गया, ठीक है। सेकंड केस में आपको पे, आप पेमेंट का एंट्री करो। ये this is a due entry, okay, ये ड्यू एंट्री है एंड ये पेमेंट का एंट्री है। ये जब पेमेंट हो रहा है, यहाँ पर आधा पेमेंट हुआ, ठीक है, मतलब 40% पेमेंट हुआ, फिर जब बाद में बाकी पेमेंट करेगा तो बाकी पेमेंट करना, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, अगर हम इसको फिर से एक, अ, मैं इसको नीचे, नीचे वाला पोर्शन में आपको यहाँ पर हटाता हूँ, आपको एक पिक्चर, एक, एक, एक सिचुएशन दिखाता हूँ आपको अकाउंटेंट हिसाब से। एज एन अकाउंटेंट आपका सोच देखो क्या होना चाहिए। आप लोगों ने आई होप लिख लिया, तो जस्ट देखो यहाँ पर अभी साहिल का स्टेटस देखो, ओके। करेंटली आप साहिल का स्टेटस देखो, आपके साथ में साहिल का क्या स्टेटस है। साहिल यहाँ पर डेबिट है 1 लाख का, है ना, साहिल का डेबिट है 1 लाख का। साहिल यहाँ क्रेडिट कितना है, 40,000 का। तो अल्टीमेटली साहिल डेबिट 1 लाख, साहिल क्रेडिट 40,000, तो साहिल का न्यू डेबिट क्या हो जाएगा, 1 लाख डेबिट से एक लाख फोर्टी थाउजेंड क्रेडिट चला जाएगा। तो अल्टीमेटली साहिल का न्यू एंट्री में जब डेबिट होगा तो साहिल का डेबिट होना चाहिए, मतलब अगर ड्यू करेगा आप तो साहिल का डेबिट होना चाहिए 60,000, ठीक है। मतलब साहिल से, मतलब साहिल का डेबिट 60,000 का मतलब क्या, साहिल इज योर डेटर, है ना। आपने साहिल को सेल किया क्रेडिट में, तो साहिल आपका डेटर है, तो साहिल से आपको और कितना पैसा मिलेगा, साहिल से आपको और आके 60,000 मिलेगा। क्लियर है कि नहीं बताओ?
Yes sir.
हाँ सर।
ओके, तो आप इस तरह से अकाउंट्स को मेंटेन करो तो आपको पूरा का पूरा हिसाब एकदम क्लैरिटी है कि अल्टीमेटली मैंने साहिल को, मतलब कोई भी चीज आपसे छूटेगा नहीं। एज एन बिजनेसमैन एक अकाउंटेंट का क्या काम है, बिजनेस में जो अकाउंटेंट होते हैं उसका पूरा हिसाब होना चाहिए कि भाई मैंने एक लाख पच्चीस का सामान था, मैंने वर्किंग्स में दिखाया उसके लिए वन लाख पच्चीस का मेरा लिस्ट प्राइस था, मैंने 20% का डिस्काउंट दिया, तो अल्टीमेटली मेरा इनवॉइस प्राइस था 1 लाख का, तो अल्टीमेटली मुझे साहिल से 1 लाख मिलने वाला था। लेकिन साहिल ने मुझे, ऐसा तो होता है ना बिजनेस में कि आधा आधा पोर्शन पेमेंट किया जाता है, तो लेकिन मतलब उसको बोलते हैं ना चप्पा चप्पा का हिसाब चाहिए, ठीक है, चप्पा चप्पा हिसाब चाहिए। तो अल्टीमेटली जब साहिल पेमेंट किया तो साहिल ने बैंक अकाउंट में पेमेंट किया मुझे 39,200, तो उसमें मुझे, मैंने उसको कैश डिस्काउंट दिया 800 जो मेरे लिए एक्सपेंस है, एंड अल्टीमेटली साहिल को मैंने क्रेडिट किया बिकॉज साहिल ने मुझे 40,000 पेमेंट किया, क्योंकि उसका मैं काउंट क्या करूंगा, 40,000 ही काउंट करूंगा, भले ही मुझे 39,200 मिला है लेकिन काउंटिंग तो 40,000 का होगा, बिकॉज बाकी जो 800 का एक्सपेंस मैंने उठाया, 800 का एक्सपेंस मैंने उठाया, ओके, जो साहिल के लिए मैंने उठा लिया, तो जो मेरे लिए एक एक्सपेंस है, तो यहाँ पर ये एक्सपेंस हुआ, Expense increase debit, bank account मेरा इंक्रीज हुआ, एसेट है डेबिट, तो साहिल मेरा डेटर है, साहिल मेरा डेटर है, डेटर मेरा डिक्रीज हुआ, डेटर मेरा डिक्रीज, डेटर मतलब क्या है? डेटर मतलब एसेट है, डेटर एसेट है, एसेट डिक्रीज किया, दैट्स वाई क्रेडिट। साहिल को क्यों क्रेडिट किया समझ में आया? Sahil is my debtor, debtor means asset, asset decrease करने से क्या करना चाहिए? एसेट इंक्रीज तो डेबिट, एसेट डिक्रीज तो क्रेडिट। बोलो सर, छह तारीख में एनी डाउट? मुझे जो जो चीज बोलना था मैंने आपको सारा का सारा चीज बोला। यस और no?
No sir, no doubt.
Clear तो अरिजीत?
हाँ सर।
सात तारीख देखो, जर्नल सीखना है सर तो ऐसे ही सीखना है जर्नल, तभी ना आप अकाउंटेंट बन पाओगे। अदरवाइज अकाउंटेंसी सीखने का और कोई मतलब ही नहीं है अगर आपने जर्नल ही नहीं सीख पाया ठीक से। सात तारीख को sold goods costing rupees forty thousand to Anita for cash at a profit of 25% on cost less 20% trade discount and charged 8% sales tax and paid cartage rupees 100 not to be charged from customer. क्या करेंगे सर? चलो मैं बताता हूं। सबसे पहले आप मुझे बताओ कि सो कितने का गुड्स है? 40 का। अनीता को सेल किया जा रहा है for a cash at a profit of 25%, 25% का प्रॉफिट जोड़ के on cost less 20% trade discount and charge 8% sales tax. Sales tax मतलब जीएसटी, ओके, सेल्स टैक्स मतलब आज के डेट में GST. And paid cartage rupees 100। Cartage मतलब जो कैरिंग कॉस्ट होता है ना, डिलीवरी चार्जेस वगैरह जो है वो, not to be charge from customer, customer से नहीं लिया जाएगा। तो आपका एंट्री क्या होना चाहिए? आपका एंट्री कुछ ऐसा होना चाहिए कि सबसे पहले आप कैश अकाउंट में एंट्री करो। आपको कैश मिल रहा है ना, बैंक यहाँ पर चेक तो बोला नहीं है कहीं पर भी, तो आप कैश एंट्री करो। तो cash account debit to sales है ना, आपका सिंपल कैश टू सेल्स का एंट्री हो जाना चाहिए। आपने कैश में सेल कर रहा है, कैश आपको आ रहा है, तो कैश कमिंग इन या फिर cash increases in your business, to sales, sales is your revenue, तो cash is your asset, asset increase, that's why debit, sales is your revenue, revenue भी इंक्रीज हो रहा है, दैट्स वाई क्रेडिटेड। और कुछ एंट्री होगा यहाँ पर बताओ तो मुझे कोई भी?
Sir to sales tax.
To sales tax और GST, okay, to sales tax. आज के डेट में बात करें तो सर ये जीएसटी है, टू जीएसटी।
सर ये लाइबिलिटी होगा ना?
कौन सा?
सर ये सेल्स टैक्स।
हाँ, sales tax is your liability, very good sir, sale tax is your liability, और लायबिलिटी इंक्रीज करेगा तो क्रेडिटेड, लायबिलिटी इंक्रीज करेगा तो क्रेडिट होगा।
क्रेडिट होगा।
तो यहाँ पर लायबिलिटी आपका क्या हो रहा है, very good Sambhavi, GST is your liability, very good, GST is your liability, liability increase करेगा तो क्रेडिटेड। तो कैश अकाउंट डेबिट कर रहे हैं आप, तो कैश में अच्छा अमाउंट बताओ तो क्या अमाउंट होगा?
इसका वर्किंग नोट किया है सर। पहले तो फोर्टी थाउजेंड उसका मेन प्राइस है, प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट, तो फिफ्टी थाउजेंड हो जाएगा sir. Forty thousand plus ten thousand और ट्वेंटी माइनस होगा सर ट्वेंटी परसेंट रेट, तो फोर्टी थाउजेंड अमाउंट और प्लस, uh, सेल्स टैक्स, क्योंकि सर ये लाइबिलिटी हो जाएगा, मतलब उसको तो पे करना पड़ेगा, तो plus thirty two hundred sir इसका sales tax, so total amount होगा forty three thousand two hundred.
okay, very Very good, very good, समझ में आ गया शांभवी, वेरी गुड। तो बेसिकली इसका कॉस्ट देखो, मैं इसका वर्किंग्स कर रहा हूँ, जिसको समझ में नहीं आ रहा है फटाफट आप लोग देख लो सर। कॉस्ट जो है आपका, कॉस्ट कितना है यहाँ पर, क्वेश्चन पहले ध्यान से पढ़ना please. Sold goods costing rupees 40,000 to Anita for cash at a profit of 25% on cost. 25% on cost मतलब आपका प्रॉफिट जो है वो आपका कॉस्ट प्राइस में लगाएगा। कॉस्ट प्राइस मतलब आपका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, ओके, कॉस्ट मतलब बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट। तो आपका गुड्स का कॉस्ट, कॉस्ट प्राइस जो था दैट इज था 40,000 का, तो कॉस्ट था आपका 40,000, मतलब इसको बनवाने में आपका 40,000 का खर्चा हुआ। आप इसके साथ प्रॉफिट को ऐड कर दो, ऐड प्रॉफिट, आप इसके साथ प्रॉफिट को ऐड कर दो। Profit is your 25%, 25% on cost, profit 25% on cost, तो ट्वेंटी, 40,000 का 25% करोगे तो 10,000 आएगा ना, तो हो जाएगा आपका 50,000। 50,000 हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा ये list price, okay, this is your list price. और आपका फिर आ जाएगा लेस करना पड़ेगा trade discount at the rate of 20%, ये हो जाएगा आपका 10,000 का डिस्काउंट दे रहे हो आप, 50,000 का 20% इज 10,000, ओके। कैलकुलेटर लेके बैठो सर। इनवॉइस प्राइस आपका क्या हो जाएगा, मतलब इसी का आप चालान बनाओगे, इसको इनवॉइस प्राइस कहते हैं, जिसका आप बिल बना रहे हो, तो आपका बिल अमाउंट हो जाएगा 40,000, ओके। बाकी चीज ये सब आपका था, कॉस्ट भी आपका, प्रॉफिट भी आपने जोड़ा, मतलब ये आपने एडिशन किया, वैल्यू एडिशन, लिस्ट प्राइस भी आपका ही है, डिस्काउंट आपने दिया ये भी आपका ही है, ठीक है। लेकिन जब आप दूसरे से चार्ज करोगे ये आपको दूसरे को देना पड़ेगा, मतलब जिसको आप बेसिकली सेल कर रहे हो, तो उसके लिए इनवॉइस प्राइस हो जाएगा 40,000। और फिर इनवॉइस प्राइस के साथ यहाँ पर सेल्स टैक्स या जीएसटी भी है, तो इनवॉइस प्राइस के साथ जीएसटी ऐड होता है, ठीक है। तो ऐड सेल टैक्स और जीएसटी, सेल्स टैक्स और जीएसटी, आज के डेट में इसका नाम जीएसटी है, पहले नाम सेल्स टैक्स हुआ करता था। जीएसटी या सेल टैक्स यहाँ आठ परसेंट माना गया है, तो फोर्टी थाउजेंड के साथ जीएसटी अमाउंट ऐड कर देंगे तो थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड। तो अल्टीमेटली टैक्स लेके आपका टोटल प्रोडक्ट का प्राइस हो जाएगा फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड। बताओ सर, जीएसटी के साथ समझ में आ रहा है point? Snigdha,
Yes sir.
Snigdha, Nikita, clear हो रहा है ना कि किस तरह से हम लोग अमाउंट में पहुंचे?
Yes sir. Yes sir.
हाँ सर।
तो कैश अकाउंट आपका हो जाएगा forty three two hundred. Sales amount आपका कितने का है? देखो आपको तो ये अमाउंट आपका रहेगा, जितने का सेल्स है दैट इज आपका बेसिकली सेल्स अमाउंट है फोर्टी थाउजेंड, ये आपका ही है। लेकिन ये जो सेल टैक्स है ना, ये आपका नहीं है, ये आपको गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। That, that's why this is liability. शायद मन में सवाल चल रहा था कि sir why GST is my liability, because sale tax या जीएसटी जो बेसिकली गवर्नमेंट हमसे कलेक्ट करवाते हैं। सर आपको जीएसटी का कहानी मैं बताता हूँ, आप लोग ध्यान से सुनना कि क्यों जीएसटी को मैंने लायबिलिटी माना, और ये लायबिलिटी होता है, मेरे मानने ना मानने से कुछ नहीं है, क्यों ऐसा होता है। पहला बात मैं आपको ये चीज पहले एक बार बता दूं, उसके बाद मैं आपको जीएसटी का कहानी सुनाता हूँ। कैश अकाउंट डेबिट बिकॉज आपका कैश आया फोर्टी थ्री टू हंड्रेड का, टोटल आपने इतना ही कलेक्ट किया। लेकिन सर ये फोर्टी थ्री टू हंड्रेड में से ये जो टोटल फोर्टी थ्री टू हंड्रेड आपने कलेक्ट किया, कैश कलेक्ट कितना है आपका फोर्टी थ्री टू हंड्रेड, बस ये कैश कलेक्शन फोर्टी थ्री टू हंड्रेड में थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड ना चला जाएगा, थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड ना आपसे चला जाएगा, ये आपका नहीं है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। बिकॉज इंडिया गवर्नमेंट कहते हैं कि आप सेल करके जो भी एक्स्ट्रा टैक्स उससे लोगे वो टैक्स हमको देना पड़ेगा, to run our government, to run our government. Sale में, परचेस में वो टैक्स चार्ज करते हैं। जो जीएसटी या सेल्स टैक्स, पहले वैट होता था इंडिया में, अभी जीएसटी चल रहा है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ताकि पूरा वर्ल्ड भी यही नाम से चलाते हैं। That's why GST is a new popular name, but character is same. Sale tax हो, वैट हो, ठीक है, इट्स द सेम थिंग। आप लोग जानते हो, आप लोग रेस्टोरेंट्स वगैरह में खाना खाने जाते हो या फिर कहीं भी आप कोई भी खाना, अ, कोई भी चीज ऑर्डर करते हो तो उसमें जीएसटी जरूर देखना। कोई भी प्रोडक्ट आप परचेस करते हो तो उसमें देखना जीएसटी वगैरह लिखा रहता है इंडिया में, ओके। तो ये थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड का, क्योंकि आपको गवर्नमेंट को देना आपका लाइबिलिटी है, ठीक है। ये थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड जो है ना, ये in the form of GST, ये बेसिकली इनडायरेक्ट, इंडिया में ना दो टैक्स सिस्टम चलता है, कोई भी कंट्री में चलता है, नॉट ओनली इन इंडिया, दो तरह का टैक्स सिस्टम से अपना कंट्री चलता है। एक है डायरेक्ट टैक्स और एक होता है इनडायरेक्ट टैक्स। सर ये सब चीज हम लोग पढ़ेंगे क्या? हाँ सर, इंटरमीडिएट में आके सीए इंटर में, CMA इंटर में, कॉमर्स में जब आप कॉलेज में आ जाओगे तब, ठीक है। तो जो लोग कॉलेज में पढ़ते हो ऑलरेडी उनको भी ओके, टैक्स इंटरमीडिएट लेवल में पढ़ा जाएगा। तो यहाँ पर टैक्स दो तरह का होता है, एक होता है आपका डायरेक्ट टैक्स, एक होता है आपका Direct tax. Direct tax का मतलब होता है इनकम टैक्स, मतलब आप अपने इनकम के ऊपर सरकार को टैक्स दोगे। और एक होता है इनडायरेक्ट टैक्स, जिसका ग्रेट एग्जांपल है सर सेल टैक्स और जीएसटी। ये जीएसटी क्या है? गुड्स एंड सर्विस टैक्स, मतलब जब जब आप गुड्स बेचोगे, ठीक है, जब जब आप गुड्स सेल करोगे, जब जब आप गुड्स परचेस करोगे, तो सरकार उसमें एक टैक्स अमाउंट लगाएगा और वो टैक्स अमाउंट अल्टीमेटली जैसे यहाँ पर आपने सेल किया, ठीक है, तो सेल के ऊपर आपने यहाँ पर टैक्स पेमेंट कर दिया। ये अमाउंट आप कलेक्ट आप ही करोगे, पेमेंट भी आप ही को करना पड़ेगा, ठीक है। जो सेल करेगा बेसिकली उसी को पेमेंट करना पड़ता है, ठीक है। ये सिस्टम है। एक्सेप्शनल भी है सर कि कभी-कभी परचेस जो करता है उसको भी देना पड़ता है, ठीक है। अल्टीमेटली कंज्यूमर पूरा अमाउंट देता है, लेकिन कंज्यूमर टैक्स डायरेक्ट नहीं भरता, इनडायरेक्टली भरता है। मतलब आप प्रोडक्ट परचेस करते हो, दुकानदार के पास टैक्स का अमाउंट जाते हैं, बाकी दुकानदार का काम है वो अपना जीएसटी लायबिलिटी दे दे। तो ये है नॉर्मल जीएसटी का कॉन्सेप्ट। बताओ सर, यहाँ तक बात क्लियर है कि नहीं?
हाँ सर, क्लियर है।
Thank you sir. तो ये वाला एंट्री तो हो गया, लेकिन सात तारीख का पूरा खेल खत्म थोड़ी ना हुआ सर। सात तारीख का पूरा खेल तो खत्म नहीं हुआ, क्योंकि सात तारीख में और एक खेल था सर। क्या खेल सर? कार्टेज का तो कुछ बताया नहीं आपने। कार्टेज का क्या करेंगे? कार्टेज था ना हंड्रेड रुपीज का, क्या करेंगे इसका बताओ, कोई तो बताओ।
Is outward account debit to cash.
Cartage outward account debit to cash account. क्या बाकी लोग एग्री करोगे इस पॉइंट के साथ?
Yes sir.
एग्री हो। Being the good sold for cash, ठीक है, ये वाला पहला एंट्री का नरेशन हो गया, being the good sold for cash. Second point, सात तारीख का ही सेकेंड पॉइंट में, मतलब दूसरा entry, that is cartage outward. Cartage outward, outward मतलब बेसिकली आप डिलीवरी लेके कस्टमर के घर में पहुँचा रहे हो। हाँ, मतलब जो भी परचेज प्रोडक्ट कस्टमर ने परचेज किया आपसे, आप क्या कर रहे हो, वही प्रोडक्ट डिलीवरी के साथ आप खुद चार्ज उठा के पहुँचा रहे हो। दैट्स वाई कार्टेज आउटवर्ड आपका क्या है, डेबिट है। ये आपका एक्सपेंस हो जा रहा है, है ना। Cartage outward is expense for you, because ये आपके लिए एक्सपेंस है, और आपका एक्सपेंस अगर बढ़ता है तो ये क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। तो कितने का डेबिट है सर, हंड्रेड। टू क्या हो जाएगा, cash account, to cash account. Cash आपका जा रहा है, मतलब बेसिकली हम यहाँ बोल सकते हैं कि कैश मेरा बिजनेस से डिक्रीज हो रहा है, गोइंग आउट है।
Sir decrease हो रहा है।
हाँ बोलो,
सर एसेट्स डिक्रीज हो रहा है इसलिए
एसेट डिक्रीज हो रहा है, वेरी गुड, एसेट डिक्रीज हो रहा है, दैट्स वाई क्रेडिटेड। तो ये हो गया आपका सात तारीख का कंप्लीट आंसर। इसमें आप बोल सकते हो नरेशन क्या लिखोगे sir, being Cartage paid, being cartage paid. Clear है सर?
हाँ सर।
ओके, सबको क्लियर है ना? निकिता, निविड़, स्निग्धा, आप सबको क्लियर है पूरा?
हाँ हाँ सर।
ओके।
हाँ।
सर कार्टेज आउटवर्ड क्यों लिखेंगे?
आउटवर्ड इसलिए देखो यहाँ पर बोला था कि पेड कार्टेज,
सर मेरा पेन वो हो गया था, फोन ऑफ।
हेलो,
सर मेरा फोन ऑफ हो गया था बीच।
ओ कार्टेज आउटवर्ड इसलिए लिखेंगे बिकॉज कार्टेज बोला था, ठीक है, और आप सेल कर रहे हो, क्वेश्चन में ओनली कार्टेज मेंशन था, ओनली कार्टेज मेंशन था क्वेश्चन में, और आप सेल कर रहे हो।
हम्म, हम्म,
देखो कॉमन सेंस लगाओ, एक चीज मैंने कहीं से सुना है, बोलते हैं कि common sense is not so common. अगर कॉमन सेंस इतना कॉमन होता तो फिर इंसान हमेशा कुछ बुद्धिमानी का काम कर लेता, लेकिन इंसान बुद्धिमानी का नहीं, हमेशा बोका जैसा काम करता है। मैं आपको कुछ एग्जांपल दूँगा रियल लाइफ का, लेकिन पहले कार्टेज समझ लो। जब सेल करते हो किसी को तो प्रोडक्ट जब सेल हो रहा है, ठीक है, तो सेल करने के टाइम पे वो प्रोडक्ट लेके जाएगा
यस सर।
तो प्रोडक्ट आउटवर्ड होगा ना। तो अगर प्रोडक्ट आउटवर्ड है तो आप कार्टेज दे रहे हो, मतलब क्या, मतलब कस्टमर प्रोडक्ट लेने के टाइम पे आपको पूछ रहा है, customer is asking you, product तो लेंगे लेकिन डिलीवरी आप कर दोगे ना।
हाँ।
तो दुकानदार अपना सेल बढ़ाने के लिए बोलता है कि हाँ हाँ डिलीवरी मेरा, ठीक है, डिलीवरी मेरा, आपको उसका चिंता नहीं करना है।
हम्म।
बेसिकली ये ओनर क्या है, बिजनेस का ओनर, वो पहले से ही तय कर लेता है भाई डिलीवरी से भी अपना प्रॉफिट कर लेंगे, कुछ नहीं तो कम से कम जिसको रखे हैं दुकान में, ठीक है, उसका खर्चा उठा लेंगे, ठीक है। तो इसीलिए कार्टेज क्या, क्या होगा, ये आउटवर्ड होगा। कार्टेज इनवर्ड कब होता है, कार्टेज इनवर्ड कब होता है, हमेशा आउटवर्ड इनवर्ड मेंशन नहीं रहेगा, ओके, ऑलवेज ये मेंशन नहीं रहेगा।
ओके। हम्म। हम्म।
ये कॉमन सेंस से आपको पहचानना पड़ेगा। जब आप परचेस करके लाओगे ना, परचेस करोगे तो कार्टेज इनवर्ड होगा ना। आप किसी के घर से शॉपिंग लाते हो तो वो अगर बोलता है कि नहीं नहीं डोंट वरी हम पहुँचा देंगे, ठीक है, we will deliver to your address, तो अगर वो बोलता है कि they will deliver to your address, इसका मतलब उसका अगर चार्ज आपसे वो लेता है, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, cartage inward.
हम्म।
Okay,
Okay sir.
ठीक है। Common sense is not so common. कल ही मेरे साथ मैम का एक नॉर्मल डिस्कशन हो रहा था, सारा दिन होता रहता है कुछ ना कुछ मैटर में डिस्कशन। तो ऐसे आजकल क्या हो रहा है ना, हम लोग मतलब इंसान अपने आप को हम लोग क्या बोलते हैं कि गॉड का सबसे मतलब बेस्ट क्रिएशन क्या है, हम लोग कहते हैं ह्यूमन बीइंग।
ऐसे कहते हैं कि नहीं कहते? The best creation of the God human being बोलते हैं ना हम लोग नॉर्मली बात करते करते, क्योंकि ह्यूमन बीइंग ह्यूमन बीइंग सोच सकता है, दिमाग है इनका। हाँ तो ह्यूमन बीइंग का दिमाग देखो, ह्यूमन बीइंग का ब्रेन देखो, ठीक है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, आप किसी से बोलेगा ना वो बोलेगा तेरा सर पागल है, हम्म, लेकिन आप लोग भी लॉजिकल हो सर, मैं कोई, कोई जबरदस्ती तो किसी को कुछ समझाता नहीं। ह्यूमन बीइंग का ब्रेन गजब का है बोलता है, तो कैसा ब्रेन है? तो ब्रेन कुछ ऐसा है, पहले आप सिंपल एक नेचर के साथ हम क्या करते हैं देखो एक बार। आपके घर के सामने दस ट्री है, ठीक है। आप क्या करते हो, ये जो दस ट्री है ना, ट्री है मतलब बड़ा बड़ा पेड़ है, आप क्या करते हो, ट्री को काटते हो, कट दिस ट्रीज। फिर आप वहां पर एक बड़ा सा इमारत बनाते हो, एक बहुत बड़ा बिल्डिंग बनाते हो। फिर आपको लगता है कि बहुत गर्मी है आसपास में, फिर आप क्या करते हो, अपने बिल्डिंग में एसी लगा देते हो। फिर आप बोलते हो कि देखो ठंडा करने के लिए हमने एसी बिल्ड कर दिया। आप क्या बन गए, आप दिमाग वाला इंसान बन गए। हाँ, आप ब्रेनी हो कितना, आप कितना ब्रेनी हो कि आप एक ऐसा प्रोडक्ट बना सकते हो जो घर को ठंडा कर सकता है, एयर कंडीशन। हे भगवान, ये नेचर का दिया हुआ ये ट्री को तोड़ के तू एसी बनाया, और तू एसी बना के बोल रहा है देख मैं कितना ब्रेनी हूँ कि मैं एसी बना के तेरा घर ठंडा कर रहा हूँ, और ये जो भगवान का दिया हुआ नेचुरल एसी था इसको हमने कट कर दिया, नेचुरल एसी को मैंने खत्म कर दिया, और फिर मैं बोलता हूँ कि देखो मेरे, मेरा दिमाग है। आपको क्या लगता है ह्यूमन बीइंग ब्रेनी है या बुद्धू है? What do you think? आपको लगता है ह्यूमन बीइंग ब्रेनी है? सर कुछ बोल नहीं रहे हो आप लोग।
नहीं सर।
मुझे तो लगता है ह्यूमन बीइंग ब्रेनी नहीं है। अगर ब्रेनी होता ना तो ये ट्री को बचा लेता और वहां पर इतना बड़ा बिल्डिंग ना बना के वो कुछ और करता, एटलीस्ट छोटा बिल्डिंग बनाता और फिर नेचर को कंजर्व मतलब कंजर्व करता, जो ज्यादा जरूरी था। आज कोविड सिचुएशंस में सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो वही हो रहा है, ये कोविड का जो जर्म है, ठीक है, ये कोविड जो है, कोरोना जिसको हम लोग नाम दिए हैं, इनका प्रॉब्लम क्या जानते हो कि ये बेसिकली जिस तरह के एनिमल्स के अंदर होते हैं वो एनिमल्स ना हम लोग कट कट करके खा लिए सर, एनिमल्स कंज्यूम कर लिए। अब जैसे हम लोग एनिमल्स को कंजम्पशन कर लेते हैं ना, ये जो वायरस है ना, ये वायरस का रहने का जगह नहीं मिल रहा है, तभी तो आसपास में घूम रहा है और तभी ये ह्यूमन बीइंग को अटैक कर रहा है।
ये नॉर्मली जिस ट्रीज में होता है ये वायरस, जो ट्री हो सकता है ये कोई आ, मतलब क्या बताऊँ सर, एनिमल्स लाइक पिग होता है, बैट होता है, पैंगोलिन होता है, ठीक है, इस तरह का एनिमल्स को हम लोग काट काट के खा लेते हैं सर। इंडियंस नहीं खाते, कोई बात नहीं, हम लोग ये पिग तो यहाँ पर कंज्यूम होता है सर, बैट, पैंगोलिन चाइनीज लोग तो खाते हैं, लेकिन कहने का मतलब है सर किसी के खाने पे तो हम कुछ बात नहीं कर सकते, उनका अपना है। लेकिन सर हमें ना सोचना चाहिए कि ये सब नेचुरल कुदरती है, अगर हम इनको खा लेंगे ना तो ये इनके अंदर जो वायरस बसता है ये कहाँ जाएगा, फिर इनको जब जगह नहीं मिलता ना ये तो हमें ही खाएगा। और देखो ऑलरेडी पचास लाख को खा चुका है वर्ल्ड वाइड, चिंता ना करो करोड़ों लोगों को खा लेगा। और कितना लोग इंजर्ड होके और आधे से ज्यादा लोग तो डर के मारे सुसाइड कर लेगा। डे बाय डे मतलब ये वर्ल्ड खत्म होने का एक तरीका हो रहा है सर कुछ भी। हाँ, तो ह्यूमन बीइंग ब्रेनी नहीं है सर, इतना भी ब्रेनी नहीं है जितना हम लोग दिखाते हैं, मतलब जितना हम प्रिटेंड करते हैं कि we are so smart, I don't think we are so smart. अगर स्मार्ट होते तो ऐसा कभी ना करते सर। कम से कम कल ना सोचे आज तो सोच सकते हैं, पहले नहीं सोचा कम से कम आज तो सोच सकते हैं। पता नहीं सर। सर आप लोगों को अच्छा नहीं लगा ना, मेरे को पागल लगा होगा कि सर क्या बात करते हो आप, इनोवेशंस के अगेंस्ट में जा रहे हो। नहीं सर, इनोवेशंस होना जरूरी है, बट सस्टेनेबल इनोवेशन होना चाहिए। सस्टेनेबल इनोवेशन मतलब आप नेचर को खत्म करके, नेचर को डिस्ट्रॉय करके आप इनोवेट नहीं कर सकते। Don't destroy it, nature को रखो, उसके साथ इनोवेशन रखो, तब जाके कुछ होगा। अदरवाइज कितना भी इनोवेशन कर लो सब बेकार है, सब डब्बा है डब्बा। छोड़ो सर, अकाउंट्स में कंसंट्रेट करते हैं। ओके, पॉइंट नंबर एट, आठ तारीख क्या करेंगे? Sold goods costing rupees 40,000 to Anil at a profit of 20% on sales, less 20% trade discount and charged 8% sales tax and paid cartage 100 to be charged from customer. बताओ सर क्या होना चाहिए? एनीवन प्लीज, कोई तो बताओ।
Sir Anil account dear, Anil account debit to sales account to sales tax, sir पहले जैसे ही हो।
Anil to sales
To sales tax.
to sales tax, very good sir, basically GST. Okay, Anil debit to sales to sales tax.
Yes.
पहले वाला कैश में था, लेकिन ये वाला कैश में नहीं है। सोल्ड गुड्स है, क्योंकि इसमें मेंशन नहीं है, अनिल का नाम मेंशन किया।
क्योंकि इसमें मेंशन है सर।
पहले वाला में sold goods costing rupees forty thousand to Anita for cash बोला गया था सात तारीख में, दैट्स वाई हम लोगों ने कैश एंट्री किया था। लेकिन ये कैश में नहीं है, कैश कहीं पर मेंशन नहीं है, जस्ट अनिल का नाम मेंशन है। दैट्स वाई ये, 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 ये अनिल मेरा कौन है, डेटर है, और इसको मैं क्या बताऊंगा, क्रेडिट सेल बताऊंगा। डेटर मतलब ये बेसिकली क्रेडिट सेल है, ये क्रेडिट सेल हुआ है, दैट्स वाई अनिल मेरा डेटर हो गया और डेटर मेरा एसेट है, एसेट मेरा इंक्रीज हो रहा है, that's why debited. To sales and to sales tax. Sales is my revenue, revenue मेरा सेल करने से इंक्रीज होता है। सेल्स टैक्स मेरा लायबिलिटी, क्योंकि चार्ज करके मुझे गवर्नमेंट को पे करना पड़ता है। ओके, तो सर रीजन तो क्लियर है। सर अमाउंट बताओ, अमाउंट
Amount forty one thousand four hundred seventy two
कहाँ जाएगा, अनिल में?
अनिल में सर।
ठीक ठाक कैसे करो,
ठीक से करूँ sir.
Sir five hundred seventy two होगा, forty one thousand five hundred seventy two.
41,572। नहीं सर, नहीं,
हाँ
Sir forty one thousand four hundred seventy two होगा ना सर अनिल में। सर फोर्टी उसका वो है, मतलब एट पर वो ट्रेड डिस्काउंट, ट्रेड नहीं
सर
बोलो।
नहीं सर, एट परसेंट प्रॉफिट उसका सर वो forty eight thousand minus trade discount ninety six hundred plus sales tax sir three thousand seventy two, तो forty one thousand four hundred seventy two.
Okay ठीक है, जिसका जैसे हुआ ठीक है, अब मैं करता हूँ, मैच कर लो। और कोई कुछ बोलोगे? स्निग्धा, निबिड़, कुछ बोलोगे?
नहीं
नहीं सर।
स्निग्धा कुछ आंसर करोगे स्निग्धा?
नहीं, वो मेरा।
ओके स्निग्धा, देखो ठीक से देखो, थोड़ा ट्रिकी, ट्रिकी है ये सब थोड़ा सा, लेकिन बहुत ही अच्छा है सर, देखो ध्यान से देखो। मैं पहले वर्किंग्स करता हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। Okay Pragati and, uh, Sambhavi, just wait. हाँ देखो क्या थोड़ा बहुत गड़बड़ है, क्या गड़बड़ है आपको अभी समझ में आ जाएगा। पहले बताओ कॉस्ट कितना है?
Forty thousand.
40,000। ऐड करो प्रॉफिट,
एट थाउजेंड।
प्रॉफिट 25%। अच्छा यहाँ पर बोला था देखो, at a profit of 20% on sales, 20% on sales, 20% मतलब क्या होता है? वन, वन फोर्थ होता है या वन फिफ्थ होता है? वन फिफ्थ, ओके। तो ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल्स मतलब one fifth on sales, that means one fourth on cost, twenty five percent on cost. ये एक ये सिस्टम है, मैं आपको बता रहा हूं, आप लोग ध्यान से सुनना बात को। ये सिस्टम क्या है, अगर आपका कभी भी प्रॉफिट कहा जाता है और बोलता है कि ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल्स है, इसका मतलब आप समझ लेना कि आपका प्रॉफिट twenty five percent on cost है। It's accounting system. Logic है सर, ऐसा नहीं कि लॉजिकल कुछ भी नहीं है। सिस्टम कुछ ऐसा है कि अगर वन फिफ्थ ऑन सेल्स होता है तो वन फोर्थ ऑन कॉस्ट होगा। मतलब खेल कुछ ऐसा, ध्यान से सुनना कि क्यों मैंने यहां पर ऐसा दिखाया। जैसे ही आपने सेल्स के ऊपर ट्वेंटी परसेंट बोल दिया था सम्स में, और मैं यहाँ पर बोल रहा हूं कि अगर आपके यहाँ पर तो सेल्स अमाउंट नहीं दिया हुआ है, ये तो कॉस्ट में है, तो आपने प्रॉफिट जो ऐड करना है ट्वेंटी फाइव परसेंट, या अगर, अगर आप ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि सम्स में ट्वेंटी परसेंट दिया है, तो अगर आप यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट ऐड करोगे तो बात तो मैच नहीं होगा, क्योंकि सेल तो बोला है ट्वेंटी परसेंट में, प्रॉफिट ऐड करने के लिए बोला सेल्स के ऊपर ट्वेंटी परसेंट, लेकिन यहाँ पर तो आपका सेल्स अमाउंट अवेलेबल नहीं है, यहाँ पर तो आपका कॉस्ट अमाउंट अवेलेबल है, तो आप कॉस्ट के साथ सेल्स का प्रॉफिट को कैसे ऐड कर सकते हैं? क्या ये कॉन्ट्राडिक्ट नहीं हो रहा है? हेलो, प्लीज टेल मी, आपको बात समझ में आ रहा है ना? कॉस्ट दिया हुआ है आपका यहाँ पर, और आपका सम्स में बोला है कि प्रॉफिट ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल्स, तो सेल्स के ऊपर ट्वेंटी परसेंट बोला, तो यहाँ पर तो कॉस्ट है आपका, तो आप कैसे इसको एक साथ करोगे? तो इसके लिए अकाउंटिंग सिस्टम में एक पैटर्न है कि देखो, अगर आपका कहीं पर भी बोला रहता है कि ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल्स, इसका मतलब है कि ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑन कॉस्ट। मतलब अगर आप सेल के ऊपर बीस परसेंट प्रॉफिट कर सकते हो ना, तो ऑब्वियसली आप कॉस्ट के ऊपर ना एक्स्ट्रा और पांच परसेंट कर सकते। ये एक, एक मान्यता, एक प्रैक्टिस है, ठीक है, ये एक प्रैक्टिस है कि इस, इस हिसाब से ये आपको आगे आगे और भी चैप्टर्स जब कराया जाएगा ना, मैम जब आपको एडवांस पार्ट में कराएंगे तो आपको बार बार ये सब चीज कराया जाएगा, तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। आप बस फिलहाल इतना अंडरस्टैंड करो कि जब आपका प्रॉफिट सेल्स के ऊपर ट्वेंटी परसेंट होगा ना, तो ऑटोमेटिकली आपका कॉस्ट के ऊपर प्रॉफिट ज्यादा होगा। क्यों? आपने एक प्रोडक्ट बनाया और आपने बोला कि आपका प्रोडक्ट का बनाने का खर्चा है सपोज टेन रुपीज टेन, आपका कॉस्टिंग है टेन रुपीज। अगर आप इसमें सेल करते हो, आपका सेल प्राइस है सपोज फिफ्टीन रुपीज, ठीक है। आप बताओ कि ये सेल प्राइस आपका फिफ्टीन हुआ बिकॉज इसमें और भी कुछ आपने एडिशन किया और भी कुछ खर्चा वगैरह एडिशन किया, दैट्स वाई आपका सेल प्राइस ज्यादा होके आपका फिफ्टीन हो गया। सपोज आपने प्रॉफिट किया फाइव रुपीज, ठीक है, आपका प्रॉफिट अमाउंट है फाइव रुपीज, तो मुझे बस एक चीज बताओ कि फाइव, ये जो फाइव रुपीज का प्रॉफिट आपने किया, ये फाइव रुपीज फिफ्टीन में ज्यादा है परसेंटेज वाइज या टेन में ज्यादा है percentage wise? Please tell me. मतलब दस में पांच का परसेंटेज ज्यादा या पंद्रह में पांच का परसेंटेज ज्यादा? सॉरी मैंने कुछ गलत बोल दिया होगा। ये आ, आपका प्रॉफिट अमाउंट अगर कॉस्ट आपका टेन है, सेल प्राइस आपका फिफ्टीन है, मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपने प्रॉफिट किया फाइव, तो आपका सेल से, मतलब मैं कहना यह चाहता हूँ कि आपका कॉस्ट अमाउंट से प्रॉफिट का ज्यादा डिफरेंस होता है। जस्ट मिनट, एक मिनट रुको, जस्ट होल्ड, जस्ट होल्ड, मैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करना चाहता हूँ, दैट्स वाई। एक मिनट, हाँ सही है। आप बताओ तो मुझे फाइव का ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा? हेलो
वन।
One sir.
हेलो, आपको मेरा आवाज आ रहा है?
Yes sir.
हाँ सर।
ओके, आप बस एक चीज देखो कि जब मैं आपको बोलता हूँ कि अगर मानो कि आपका ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल्स बोला जा रहा है, तो आपका सेल्स अमाउंट, सेल्स जो अमाउंट है, अगर आपका सेल प्राइस है, मैं जैसे मैं आपको बोल रहा था कि सेल्स प्राइस आपका फिफ्टीन है और आपका कॉस्ट प्राइस टेन है, ठीक है।
हाँ सर।
तो अगर मैं आपको बोलता हूँ कि ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल्स, मतलब आपका फिफ्टीन जो है ये आपका सेल प्राइस है, ठीक है, और आपका कॉस्ट प्राइस टेन है। सेल प्राइस है आपका फिफ्टीन, कॉस्ट प्राइस है आपका टेन, मतलब आपका प्रोडक्ट बनाने का खर्चा है दस रुपया और प्रोडक्ट सेल करने का अमाउंट है फिफ्टीन रुपीज। आप मुझे बताओ कि अगर आप प्रॉफिट करते हो, ठीक है, सपोज आप प्रॉफिट करते हो ट्वेंटी के आसपास, क्या आप इसको प्रॉफिट बनाते हो, तो अगर आपका ट्वेंटी से टेन का गैप ज्यादा या ट्वेंटी से फिफ्टीन का गैप ज्यादा? ऑब्वियसली टेन से ट्वेंटी का गैप ज्यादा। तो कॉस्ट के ऊपर ना प्रॉफिट का परसेंटेज ज्यादा होता है। कॉस्ट के ऊपर प्रॉफिट का परसेंटेज, मतलब आपका जो भी कॉस्ट प्राइस है उसके ऊपर आपका प्रॉफिट का अमाउंट ज्यादा होगा कंपेयर टू आपका सेल प्राइस के ऊपर।
सेल प्राइस में आपका प्रॉफिट परसेंटेज कम हो जाएगा। इसको मैं आपको ना नेक्स्ट क्लास में और डिटेल्स में समझाऊँगा। फिलहाल मैं जर्नल में ही मेनली आपको फोकस कराना चाहता हूँ। आपको मैं नेक्स्ट क्लास में इसके ऊपर एक टोटल एक एग्जाम्पल करा दूँगा तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। फिलहाल मैं आपको बस इतना बताना चाहूँगा कि अगर आपके सम्स में 20% ऑफ सेल्स दिया हुआ है, इसका मतलब आप समझ लो कि 25% ऑन कॉस्ट करना चाहिए, ठीक है। इसका मैं डिटेल्स आपको नेक्स्ट क्लास में पूरा बता दूँगा कि किस तरह से इसका रियलिटी में हम लोग सोचते हैं, ठीक है। 1/4, 1/5, 1/3 का कॉन्सेप्ट है, 1/4, 1/5, 1/3 ऐसा कॉन्सेप्ट में होता है, ठीक है। तो डोंट वरी, फिलहाल जस्ट इतना अंडरस्टैंड करो कि one twenty five percent, uh, twenty percent on sales मतलब 25% ऑन कॉस्ट। यहीं पर गड़बड़ हो रहा था सर, ठीक है, कि कॉस्ट में अगर फोर्टी, फोर्टी थाउजेंड है हमारा तो प्रॉफिट 25% ऐड करो, कितना हो जाएगा? 40,000 का 25% 10,000, 10,000।
Ten ten thousand ten thousand.
तो आपका 10,000 ऐड हुआ, 10,000 ऐड होके आपको क्या मिला? लीस्ट प्राइस मिला, आपको मिला list price. List price equals to हो गया आपका 50,000। ओके, लिस्ट प्राइस हो गया आपका 50,000। यहाँ से आप लेस करो ट्रेड डिस्काउंट, ट्रेड डिस्काउंट आपका हो जाता है 20%, तो आपका हो जाएगा 10,000। तो अल्टीमेटली ये अमाउंट आपका आ जाता है 40,000। 40,000 आपका क्या हो जाएगा? Invoice price. ओके, 40,000 आपका हो जाएगा इनवॉइस प्राइस। इनवॉइस प्राइस हो जाएगा आपका 40,000। यहाँ पर आप ऐड कर दो सेल टैक्स, ऐड जीएसटी। कितने का है जीएसटी? 8% का। 40,000 का 8% कितना हो जाता है? 3,200। तो टोटल अमाउंट आपका आ जाता है 43,200। और आप यहाँ पर कार्टेज अमाउंट जो है वो कस्टमर से ही चार्ज कर रहे हो ना, कस्टमर से ही चार्ज हो रहा है ना कार्टेज अमाउंट। डिलीवरी चार्ज जो है कस्टमर से चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा है?
Yes sir, customer.
कस्टमर से चार्ज हो रहा है। तो आपका जो invoice price and tax price उसके साथ आप कार्टेज भी जोड़ लोगे ना, तो 100 रुपीज का कार्टेज भी जोड़ लो, तो अल्टीमेटली 43,300 ये हो जाएगा आपका टोटल सेल करने का दाम। बताओ समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? प्लीज बताओ।
Yes sir.
हाँ सर।
तो अनिल में अल्टीमेटली कितना जाएगा? 43,300। अनिल को डेबिट करना है 43,300 में। कैश में आपका आना चाहिए, टू सेल्स में आना चाहिए, सॉरी टू सेल्स में आपका आना चाहिए फोर्टी थाउजेंड सेल टैक्स में कितना जाएगा? थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड, ये तो तय है। तो फोर्टी थ्री थ्री हंड्रेड से फोर्टी थ्री थ्री हंड्रेड से थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड लेस कर दो तो आपका सेल्स अमाउंट हो जाएगा forty thousand one hundred. Because ये तो जीएसटी आपका जाएगा, ये तो गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, आप यहाँ पर कुछ ना नहीं कर सकते। तो three thousand one hundred two hundred आपका अगर जीएसटी अमाउंट है तो अल्टीमेटली फोर्टी थाउजेंड वन हंड्रेड आपका सेल्स अमाउंट हो जाएगा। बोलो क्लियर है कि नहीं? जर्नल एंट्री सिंपल हो जाएगा, narration being the goods sold on credit. Clear sir? I hope कि एक ही जगह में आपको थोड़ा सा चिंता हो गया कि सर यहाँ पर ये 25% ऑफ कॉस्ट क्यों लेना चाहिए, ठीक है। ये रीजन मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा, डोंट वरी, ठीक है। 20% ऑन सेल्स मतलब 25% ऑन कॉस्ट, ये कॉन्सेप्ट क्या है और क्यों यूज होता है, इसके बारे में नेक्स्ट क्लास में चर्चा होगा, एकदम निश्चिंत रहिए। तो 8 तारीख क्लियर है कि नहीं बता दो प्लीज मुझे।
Yes sir, clear.
Sir এই জায়গাটা একবার বলো sir.
Sir
কোন জায়গাটা?
Forty three thousand two hundred plus hundred করলো ওই জায়গাটা।
हंड्रेড कार्टेজের জন্য सम्स में क्या बोला हुआ था देख, ये हंड्रेड कार्टेज है, cartage में, कार्टेज में बोला हुआ था, कार्टेज में क्या बोला था देख, बोला था कि, अ, paid cartage rupees hundred to be charge from customer, to be charge from customer.
ও আচ্ছা, হ্যাঁ হ্যাঁ, to be taken from the customer. হ্যাঁ, কার্টেজ Inward
तो कार्टेज आउटवर्ड ही हो रहा है, लेकिन ये कस्टमर से ही चार्ज हो रहा है। मतलब तुम अपना जो प्रोडक्ट का सेल करोगे ना, वो सेल प्राइस के अंदर तुम कार्टेज प्राइस को ऐड कर दोगे, तभी ना तुम बोलोगे तुम्हारा नॉर्मल प्रोडक्ट सेल हो रहा था फोर्टी थ्री टू हंड्रेड का टैक्स लेके और हंड्रेड रुपीज का डिलीवरी चार्ज जो कस्टमर से कस्टमर ही आपको देगा। जैसे आप लोग फ्लिपकार्ट अमेजन से प्रोडक्ट नहीं परचेस करते क्या? जब आप ऑनलाइन में प्रोडक्ट परचेस करते हो तो डिलीवरी चार्ज रहता है ना, डिलीवरी चार्ज अगर आप ज्यादा अमाउंट लेते हो तो वो बोलते हैं डिलीवरी फ्री है, मतलब बेसिकली डिलीवरी वो खुद से देता है। हेलो, जब आप ज्यादा अमाउंट परचेस करते हो, आप लोगों ने कभी देखा ये वाला चीज ऑब्जर्व करके? आप लोग अगर देखना कि अगर 1500 का परचेस कर रहे हो ना तो वो डिलीवरी फ्री कर देता है। तो क्या डिलीवरी फ्री मतलब क्या डिलीवरी बॉय को वो पेमेंट नहीं करता क्या?
करता है सर।
डिलीवरी फ्री मतलब डिलीवरी पेमेंट करता है, लेकिन वो अपना सेल अमाउंट अगर 500 एंड अबव होता है, 500 एंड अबव होता है तो वो डिलीवरी को फ्री करके बेसिकली वो अपने से डिलीवरी चार्ज दे देता है किसको? डिलीवरी बॉय को।
मतलब वो कार्टेज चार्ज खुद से पे करता है, कस्टमर से चार्ज नहीं करता। लेकिन अगर बिलो 500 का अमाउंट है, मैं जैसे इंडिया में प्रैक्टिस होता है वही बता रहा हूँ, बिलो 500 का अगर है ऑर्डर तो उसमें डिलीवरी चार्जेस आपसे लेता है, बिकॉज उसका क्या है ना, डिलीवरी 500 के बिलो होने से ना उसका अमाउंट उतना आता नहीं है, तो इसलिए डिलीवरी चार्ज वो कस्टमर से लेता है। तो अल्टीमेटली आपका प्रोडक्ट का प्राइस अगर 500 का होता है तो प्लस 50 करके 550 नहीं हो जाता? ऐसा होता है कि नहीं होता है?
हाँ सर।
ऐसा होता है। और ये 500 के अंदर तो जीएसटी वगैरह रहता ही है, है ना, इंक्लूडिंग जीएसटी रहता है कि नहीं रहता? आप लोग प्रोडक्ट परचेस करने के टाइम पे देखना, एक 500 का प्रोडक्ट है तो अल्टीमेटली उसका दाम होगा, जैसे मोटा मोटी अगर मानो कि 450 का प्रोडक्ट है, अगर उसमें 18% का जीएसटी चार्ज होता है, कुछ ऐसा four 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 hundred four hundred and nineteen suppose product का दाम है, उसमें तुम 18% का जीएसटी लगाओ, करीब करीब आपका 81 का टैक्स हो जाएगा और 500 का आपका प्रोडक्ट हो जाएगा, प्लस डिलीवरी करके 50, अल्टीमेटली प्रोडक्ट का प्राइस आपको देना पड़ेगा 550। ऐसा करके प्रोडक्ट का कैलकुलेशन होके फिर जाके अकाउंट्स में हिसाब होता है। ठीक है, ओके सर, समझ में आया। थोड़ा लेवल अप डिस्कशंस हो रहा है सर, मतलब एकदम मैं आपको बोला था स्टार्टिंग में कि धीरे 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 हम लोगों का जर्नल एंट्री का लेवल इतना बढ़ जाएगा, फिर आप लोगों का अगर कॉन्सेप्ट जितना जिसका क्लियर होगा वही समझ पाएगा। 9 तारीख, सॉरी 8 तारीख में, हाँ 8 तारीख हो गया, ओके। अच्छा, कार्टेज का, कार्टेज का अलग से जर्नल एंट्री करेंगे कि नहीं करेंगे?
नहीं सर।
नहीं करेंगे ना?
नहीं,
क्यों?
क्योंकि सर हम लोगों ने तो ऑलरेडी उसमें ऐड कर दिया ना।
उसमें ऐड किया, बहुत अच्छा किया हम लोगों ने, no problem is there, but कहीं पर हम लोगों ने कार्टेज के बारे में कुछ शो ही नहीं किया। कार्टेज उसके अंदर ऐड कर दिया, बहुत अच्छा, कस्टमर से कलेक्ट किया, ठीक है, लेकिन थोड़ा म्यूट करो, बैकग्राउंड नॉइज है। 8 तारीख को कार्टेज आउटवर्ड, ये पे, आप कार्टेज आउटवर्ड ही है बेसिकली, आप प्रोडक्ट बाहर लेके जा रहे हो, ठीक है, वो अलग बात कि आप कस्टमर से चार्ज कर रहे हो, लेकिन कार्टेज आउटवर्ड अकाउंट आपका डेबिट होना चाहिए, क्योंकि कार्टेज चार्जेस है ना जो आपको दिखाना चाहिए। कार्टेज आउटवर्ड अकाउंट डेबिट 100 में टू कैश आपसे जा नहीं रहा है, टू कैश अकाउंट आप 100 रुपीज दिखाओगे, बीइंग कार्टेज पेड, Being cartage paid, but आप उनसे ले रहे हो। बेसिकली आप पहले इसको शो करोगे अपने जर्नल एंट्री में। ध्यान से सुनना पॉइंट को, ध्यान से सुनना, एक कॉन्ट्राडिक्टरी पॉइंट है कि cartage outward account debit 100 to cash account 100 being cartage paid. Cartage तो पे आपको करना ही पड़ेगा। जो ट्रांसपोर्टर, जो ट्रांसपोर्टर या जो एजेंट आपका प्रोडक्ट कुरियर सर्विस, ट्रांसपोर्टर हो या कुरियर एजेंट, कुरियर एजेंट को पेमेंट करना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, प्लीज बताओ। और वो कौन पे करेगा? जिसका प्रोडक्ट उसका प्रोडक्ट का ओनर ही तो पे करेगा। हेलो, प्रोडक्ट प्रोडक्ट जिसका है वो जब कस्टमर के घर में, प्रोडक्ट का ओनर आप हो सपोज, या यहाँ आप खड़े हो, आप प्रोडक्ट का ओनर हो, ठीक है, और ये है आपका कस्टमर।
Yes sir.
कस्टमर आपसे प्रोडक्ट रिसीव कर रहा है, कस्टमर आपसे प्रोडक्ट रिसीव कर रहा है, लेकिन बीच में ये कस्टमर के पास ये पहुंचेगा कैसे? कस्टमर के पास ये कैसे पहुंचेगा? बेसिकली गाड़ी से पहुंचेगा। सर मेरा गाड़ी देख रहे हो, एकदम ऐसा गाड़ी आप कभी नहीं देखोगे, ऐसा मॉडल। सर आप मर्सिडीज को बताओ, मर्सिडीज को बताओ कि ऐसा मॉडल सर बना रहे, ऑटोमोबाइल इंजीनियर है मेरा सर, ये मॉडल पहले कभी नहीं देखे होंगे आप लोग, ठीक है।
Rolls Royce.
मर्सिडीज को बता दो कि ऐसा गाड़ी बनाने के लिए। अरे वाह, मेरे को मजा आ रहा है, जानते हो क्या गाड़ी है, कार, वाह। तो बेसिकली प्रोडक्ट का ओनर जो है प्रोडक्ट को कार के थ्रू से इसको दे रहा है, कस्टमर के पास पहुँचा रहा है, तो इसमें कार्टेज तो ये लेगा ना, ये कार का ओनर कार्टेज लेगा कि नहीं लेगा? लेगा। लेकिन कार्टेज किससे लेगा? कार्टेज इसी से लेगा, प्रोडक्ट के ओनर से ही लेगा, ठीक है। और कस्टमर, ये प्रोडक्ट का ओनर जो है ना, ये बुद्धि लगा के क्या किया यहाँ पर, वो जो हंड्रेड रुपीज का था वो उनसे चार्ज कर रहा है, तो वो जब उनको मिल रहा है वो तो उसके साथ एडजस्ट हो रहा है, लेकिन कार्टेज का जो एंट्री है, cartage outward account debit to cash account credit, ये उनको दिखाना जरूरी है पहले। फिर बाद में जब वो प्रोडक्ट पहुँच रहा है तब वो उनसे कलेक्ट कर रहा है, तो उसका ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो रहा है, लेकिन पहले तो उनको देना पड़ेगा। बताओ बात क्लियर होगी कि नहीं है?
Yes sir.
हाँ सर।
आप जब कस्टमर को भेज रहे हो तब उसको कार का ओनर को आपको पेमेंट करना पड़ रहा है, दैट्स वाई आपने पेमेंट किया, cartage outward debit to cash. लेकिन बाद में आप कस्टमर से कलेक्ट करके वो चीज, वो जो आपका पेमेंट था उसको आप वापस एडजस्ट कर ले रहे हो, ये आपके लिए अच्छा बात है, आपका एक्सपेंस को थोड़ा कम कर रहा है, लेकिन अल्टीमेटली आपका एंट्री तो होगा, ओके, कार्टेज तो होगा। अब ऐसा नहीं कि कार्टेज शो नहीं करोगे, लॉजिकल नहीं होगा सर बात, ठीक है सर। 9 तारीख बताओ, 9 तारीख का एंट्री क्या करेंगे? निबिड़, 9 तारीख का एंट्री बॉल।
Sachin rejected and return 10% of goods. Snigdha,
Yes sir.
9 तारीख का एंट्री बताओ।
मैंने sales return account to Sachin account.
Sales return to Sachin. Vishwajeet, reason बता। Sales return to Sachin, very good Snigdha. Vishwajeet reason बताओ। स्नेहाशीष, रीजन क्या होगा?
স্যার সেলস ছিল তো রেভিনিউ, তো রেভিনিউ ডিক্রিজ হয়ে গেল, ওই জন্য ডেবিট হচ্ছে ওটা।
Very good, very good. Sales revenue था, revenue decrease, that's why debited.
আর
Very good. Sachin,
sir Sachin তো আমার ডেপ্টার ছিল, টাকা পেতাম ওর থেকে আমি।
हाँ, Sachin is was my debtor. हाँ
রিটার্ন টেন পার্সেন্ট অফ গুডস, তো দা- টাকাটা তাহলে আর লাগে দশ পার্সেন্ট টাকা তো ছেড়ে দিলাম ওটা, তো ক্রেডিট আমার ইনক্রিজ হয়ে গেল, ওই জন্য।
हाँ, डेटर मेरा, डेटर मेरा डिक्रीज हो गया।
এটা ডেটার্স আমার অ্যাসেট, ডেটার্স আমার ডিক্রিজ হলো, ওই জন্য ক্রেডিট।
डेटर एसेट, एसेट मेरा डिक्रीज हो गया। Very good, very good. Asset decrease, debtor मेरा एसेट था, डेटर डिक्रीज हो गया। Okay, debtor asset, debtor decrease, asset decrease, that's why credited. Very good. Amount क्या होगा?
স্যার অ্যামাউন্ট তো ওই কুড়ি হাজার টাকা যেটা ছিল, sales goods to Sachin for twenty thousand, twenty থাউজেন্ডের টেন পার্সেন্ট বাদ দেবো।
hmm, being the 10% of the goods returned by Sachin, by Sachin 2000 होगा ना?
Yes sir.
Yes sir.
20,000 का, 20,000 का 10%। वेरी गुड। ओके, 9 तारीख एकदम क्लियर है। निबिड़ বোঝা গেছে? নিবিড় ওই আওয়াজ।
হ্যাঁ স্যার।
ओके, 10 तारीख लास्ट एंट्री है, क्या करेंगे? Atul rejected and return 10% of goods. Sir same entry होगा ना? Sales return account debit, similar. Sales return, sales मेरा रेवेन्यू, सेल्स रिटर्न मेरा रेवेन्यू डिक्रीज कर रहा है, revenue decrease, that's why debited. Sales return debit to Atul. Atul को मैंने सेल किया था, अतुल मुझे रिटर्न कर रहा है, अतुल को मैंने सेल कर रहा है, तो अतुल मेरा कौन था? डेटर था, मीन्स एसेट था, एसेट मेरा डिक्रीज कर रहा है, दैट्स वाई क्रेडिटेड। ओके, कितना अमाउंट क्या होगा बताओ तो? Being 2700, very good.
Twenty seven hundred.
Being 10% of goods Return by Atul. Okay ठीक है सर, यही तो है बेसिकली जर्नल एंट्री। सर मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है? प्लीज बोलना।
হ্যাঁ স্যার।
Yes sir.
जर्नल का दिमाग ओपन हो रहा है ना? अकाउंट्स क्या है समझ में आ रहा है कि वो- मतलब how depth can accounts can go. और भी डेप्थ है सर, मैं आपको कुछ एक और एक मैं पीडीएफ आपके साथ शेयर किया, उसमें चार सम्स है, इलस्ट्रेशन 8 9 10 11। देखो तो पहुंचा आप लोगों के पास?
হ্যাঁ স্যার গেছে।
ठीक है, ये चार होमवर्क है, ठीक है, ये चारों का चारों होमवर्क है। आप लोग घर में अच्छे से होमवर्क को सॉल्व करना। फिर से क्लास है बेसिक का, ओके। मैं जल्दी जल्दी कोशिश कर रहा हूँ बेसिक जितना जल्दी हो जाए ताकि जाके आप लोग मैम का क्लास फटाफट समझ पाओ, ठीक है। स्निग्धा का भी मैम के पास क्लास चालू होगा स्निग्धा, लेकिन उससे पहले मैं बेसिक को स्ट्रांग नहीं करूंगा तो फिर मैम के पास तुम्हें दिक्कत हो जाएगा। तो फटाफट मुझे सा-, 8 9 10 11 ये जर्नल्स मुझे करके सैटरडे को मुझे बताओ, मैं सैटरडे क्लास में डिस्कस करूंगा और फिर हम लोग ledger posting and trial balance के ऊपर मूव ऑन करेंगे, ठीक है। किसी के मन में कोई सवाल है तो बता दो।
স্যার।
हाँ बोलो, कोई कुछ कहना चाहते हो?
सर मेरी सर शेड्यूल।